हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आज होने वाली आपकी संपूर्ण हिंदी की क्लास, उसके अंदर मैं सिर्फ आज आपको वो टॉपिक या वो क्वेश्चन कराने वाला हूँ जो आपको हार्ड लगते हैं, ठीक है। देखिए आपने देखा होगा जो आपकी लैंग्वेज Pedagogy आती है, चाहे आपके पास हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो, कोई भी हो, तो उसकी Pedagogy का लेवल अब अच्छा देखने को मिला है, ठीक है। अब वो सिंपल लेवल नहीं आता जो इससे पहले पेपर पूछा जाता था। जब से पेपर आपका ऑनलाइन आया तो इसका प्रारूप ही बिल्कुल बदल गया है। आप लोगों ने चाहे बीस अगस्त वाले एग्जाम के अंदर भी उसको देखा होगा, ठीक है। तो एक मेरी मैराथन क्लास होने वाली है, ठीक है। पहले मैं थोड़ी सी चीज आपको शेयर कर दूं, फिर आपको समझ में आ जाएगी, क्योंकि कुछ बच्चे रोज नए आते हैं, सब्सक्राइब करते हैं चैनल को, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो, ठीक है। आज मैं सिर्फ आपको जो हार्ड क्वेश्चन है या जो हार्ड टॉपिक है वो कराऊंगा संपूर्ण Pedagogy के अंदर, क्योंकि आप सभी को पता है कि सात तारीख को, सात जनवरी को मेरी सीडीपी की मैराथन क्लास आएगी, और सीडीपी की मैराथन क्लास के बाद आठ तारीख को यानी कि आठ जनवरी को आएगी हिंदी की मैराथन क्लास। और जो मेरी मैराथन क्लास रहती है वो रहती है बहुत बड़ी बड़ी रहती है, और जिसके अंदर मैं लगभग सारी चीजें कंप्लीट कराता हूं। तो आज मैं आपको हार्ड वाले टॉपिक करा दूंगा। इससे आप लोग क्या होगा, इनकी प्रैक्टिस कर लेना, तीन चार दिन अपना क्वेश्चन आंसर लगा लेना, पीवाईक्यू लगा लेना, ताकि हार्ड कंसेप्ट भी आपको समझ में आ जाए। और फिर जो हमारी हिंदी की मैराथन क्लास रहेगी उसमें easy plus moderate plus hard, तीनों तरह के, के लेवल मैं आपको उस मैराथन क्लास के अंदर कराऊंगा, ठीक है। तो इस प्रकार से मैं चीज आपको कराने वाला हूं, क्योंकि जो आपकी लैंग्वेज होती है, मैंने बताया तीस नंबर की लैंग्वेज आती है, उसमें से पंद्रह पंद्रह नंबर में आपकी बट जाती है, पंद्रह में आपके दो पैराग्राफ आ जाते हैं, पंद्रह में Pedagogy आ जाती है। अब इस Pedagogy में कम से कम आपको पांच से छह क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलते हैं जिसमें बच्चा फंसने लग गया है, मतलब ये आपके इजी और मॉडरेट नहीं आते, हार्ड लेवल के पूछे जाते हैं, ठीक है। हालांकि जो मैं आपको क्लासेस कराता हूं, अगर आप मेरी क्लास को सही से देखोगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाओगे, तो मुझे नहीं लगता एक दो क्वेश्चन के अलावा आपको हार्ड बचेगा, ठीक है। तो इन पांच छह क्वेश्चन का इलाज ही आज की वीडियो के अंदर हम लोग करेंगे, ठीक है। तो चलिए भाई इसकी यहाँ पर शुरुआत कर लेते हैं आज की संपूर्ण हिंदी की Pedagogy की क्लास के अंदर, और बाकी मैराथन के अंदर मैं तीनों लेवल आपको करा दूंगा जिस प्रकार के पेपर के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो मैं ये कह रहा हूं कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपकी मैराथन क्लास दोनों आने वाली है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और बाकी कुछ सब्जेक्ट की आपकी संपूर्ण क्लास आने वाली है। अभी आपकी ईवीएस एनसीईआरटी बची है, सोशल साइंस बची है, साइंस आपकी बची है, और मैथ्स Pedagogy आपकी बची है, ठीक है। तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। और उसके अलावा भाई मैंने आपके लिए दो दो फ्री मॉक टेस्ट करा दिए थे एप्लीकेशन के ऊपर। I hope आप लोगों ने उसको प्रैक्टिस करके देख लिया होगा, उसमें आपको कोई पैसे नहीं देने, ठीक है। वरना पेड बैच वाले बच्चों के लिए काफी संख्या में मटेरियल रहता है, इसलिए मैं कहता हूं मेरे कोर्स के बाद आपको फिर पैसे देने की जरूरत नहीं है, बट आपके लिए भी मैंने वो फ्री करवा दी थे। तो मेरी एप्लीकेशन पर जाकर अटेंड कर लेना फ्री के मॉक टेस्ट, और अपना लेवल आप लोग पता लगा लेना, ठीक है। तो चलिए भाई अब मैं यहाँ पर शुरुआत कर लेता हूं एक एक करके सभी कंसेप्ट के बारे में, सभी टॉपिक के बारे में, ठीक है। चलिए भाई गुड इवनिंग, मैं ठीक हूं भाई, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। और आज की वीडियो देखने के बाद अपना जो मोटिवेशन है उसको खत्म मत कर लेना कि सर जी आज तो बहुत कम नंबर आ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि सिर्फ आज जो आपकी एवरेज और हार्ड चीज है वही आज की वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है।
चलिए भाई देखिए, पहले शुरुआत करते हैं जो सामने स्क्रीन पर आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, धीरे धीरे समझेंगे, कंसेप्ट सभी समझेंगे, क्योंकि घुमा फिरा के एग्जामिनर वही देता है। क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, साथ के साथ आंसर देना, वीडियो के एंड में बताना कि हार्ड अगर पेपर आ गया, इतना हार्ड, तो कितना स्कोर उसके अंदर आपका बनेगा। कौन सी आयु में स्वर्णिम विज्ञान जागरूकता के तीनों लेवल, यानी कि जो तीनों स्तर है कौन कौन से, जैसे कि आपका अक्षर दे दिया, तुकबंदी दे दिया और स्वर्णिम दे दिया, इसका विकास होना बच्चे के अंदर शुरू हो जाता है। तीन से चार वर्ष, चार से पांच वर्ष, पांच से छह वर्ष या छह से सात वर्ष। बताओ सही आंसर क्या होगा, तब तक मैं चीज आपको समझा देता हूं। सबसे पहले मैं बात करूंगा आपके स्वर्णिम के बारे में। क्या होती है आपकी स्वर्णिम, ठीक है, जिसको आप लोग इंग्लिश के अंदर नाम जानते हो, फोनिम के बारे में आप लोग इसके बारे में जानते हो। तो स्वर्णिम होता है आपका भाषा की सबसे छोटी इकाई, या भाषा के साथ साथ आप लोग लिख सकते हो जो ध्वनि होती है, साउंड होती है, तो इसकी जो सबसे छोटी इकाई है, सबसे लघुत्तम इकाई है, सबसे छोटी इकाई है, तो सबसे छोटी इकाई को ही क्या कहा जाता है, सबसे छोटी इकाई को कहा जाता है आपका स्वर्णिम कहा जाता है, यानी कि इसको फोनिम कहा जाता है। हालांकि पहले वर्ड फोनिम यूज होता था जो इंग्लिश Pedagogy के अंदर आप लोग पढ़ते हो, ठीक है, बट उसके बाद ये नया वर्ड आया आपके सामने जो फोनिम देखने को मिला है। इससे पहले ध्वनिग्राम यूज होता था, बट भारत सरकार ने ध्वनिग्राम को खत्म करके आपका स्वर्णिम वर्ड यहां पर यूज करा। अब देखिए स्वर्णिम के अंदर क्या होता है, जैसे अगर मैं ध्वनि लिखूं आपके सामने तो टोटल आप सभी को पता है कितनी ध्वनियां होती है। अगर मैं बात करूं तो हिंदी के अंदर आपकी 54 ध्वनियां हो जाएगी, जिसके अंदर आपकी 11 स्वर हो जाती है, 11 स्वर स्वर्णिम हो जाती है और 33 आपकी व्यंजन आपकी स्वर्णिम हो जाती है। अब देखिए इसके अंदर आप लोग यहां पर देखना कि किस प्रकार से आपको देखने को मिलती है। जो जो मैं चीज आपके सामने यहां पर शेयर कर रहा हूं, आंसर मत लिखना, पहले जो चीज आपको समझा रहा हूं पहले उनके बारे में नजर डालना, ठीक है। इनके बारे में हम लोग यहां पर बात करते हैं। पहले के पहले के साथ जा रहे हो, दूसरे के साथ जा रहे हो, दो सेकंड रुक जाओ, एक बार इसको देख लो, उसके बाद पहले दूसरे के साथ आप लोग यहां पर चले जाना, पहले इसके बारे में देख लीजिए, ठीक है। हाँ चलिए अब हम यहां पर शुरुआत करते हैं फोनिम के बारे में। जैसे मैं आपको बता रहा था, फोनिम की अगर मैं शुरुआत करूं, जो मेन बात यहां पर आपके सामने देखने को मिलती है, आपने कोई भी यहां पर ध्वनि लिख दी, ठीक है, मैंने लिख दिया यहां पर का लिख दिया, खा लिख दिया, मैंने यहां पर लिख दिया कान लिख दिया, मैंने यहां पर लिख दिया खान लिख दिया, तो इनके बीच में जो आन और आन आपको देखने को मिल रहा है ना, यही आपकी स्वर्णिम के यानी फोनिम की इसके अंदर आपकी पहचान होती है। बट इसने क्वेश्चन हमसे यहां पर क्या दिया हुआ है, स्वर्णिम विज्ञान जागरूकता। क्या दिया हुआ है, स्वर्णिम विज्ञान जागरूकता, यानी जो आपको इन जो ये आपके सामने शब्द लिख रहे हैं, ठीक है, इनके बीच में जो आपकी ध्वनियों का यूज हो रहा है, जो इसके बीच में चेंज कराए, परिवर्तन दिखाए आपके, ठीक है, जो इनके बीच में आपको परिवर्तन को दिखाती है, चेंजेस को दिखाती है, बदलाव को दिखाती है, वो आपकी स्वर्णिम विज्ञान जागरूकता होती है, यानी कि स्वर्णिम के विज्ञान से संबंधित आपकी जागरूकता, यानी कि अवेयरनेस की बात यहां पर आपके सामने आती है, ठीक है, ये बात आप लोग समझिए।
उसके बाद अगर मैं बात करूं स्वनिम से जुड़े हुए, आप अगर आप लोग यहां पर कंसेप्ट देखोगे तो स्वनिम के एक तीन लेवल आपके पूछे गए थे, जो एग्जामिनर ने सेम एज it is उठा के दे दिए। तो तीन लेवल, ये तीनों स्तर आपके सामने दिए हुए हैं। अक्षर दिया हुआ है, ठीक है, यानी जो आपके शब्द बनते हैं, तुकबंदी दिया हुआ है, यानी जो गीत बनते हैं, जो पोएम यानी कि जो कविताएं आप लोग देखते हो, ठीक है, और स्वनिम का विकास होता है, जो कि ऑलरेडी मैंने आपको स्वनिम के बारे में बताया। अब ये किस स्टेज में बच्चे का जो इनका डेवलपमेंट होना शुरू होता है, आप लोग इसमें अलग अलग आंसर दे रहे हो, बट इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका चार से पांच साल तक का जो बच्चा होता है तब बच्चे में स्वनिम जागरूकता का यहां पर विकास देखने को मिल जाता है। सो राइट आंसर यहां पर आपका सेकंड के साथ आप लोग जाओगे, ठीक है। मेरी बात को आप लोग यहां पर, पर समझ गए। अब जरा इसके बारे में थोड़ी और मेन बात देख लेते हैं, जो आपको ये बात यहां पर समझनी है। देखिए स्वनिम से जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आएगा, ठीक है। I hope आप स्वनिम समझ गए होंगे, और सबसे ज्यादा स्वनिम के बारे में यही पूछा जाता है कि सबसे छोटी यूनिट कौन सी है। जैसे अगर मैं कुछ जागरूकताओं की बात और करूं, जो सामने आपको क्वेश्चन दिख रहा है, आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा है कि रेखा अपने विद्यार्थियों को आरंभ, मध्य और अंत की ध्वनियों को, ठीक है, अंत की जो ध्वनियां होती है उनको पृथक पृथक कर पहचानने में मदद कर रही है। इस तरह से वह उनके किस पहलू को मजबूत कर रही है? क्या ध्वनियात्मक जागरूकता है, आकृतिमूलक जागरूकता है, चित्रमूलक जागरूकता है, या व्याकरण जागरूकता के बारे में रेखा यहां पर कर रही है, ठीक है। अब देखिए ध्वनियात्मक जागरूकता के बारे में मैंने आपको बताया, यानी कि ध्वनि के बारे में जागरूकता, किसकी? ध्वनियों के बारे में यहां पर जागरूकता, किसके बारे में? ध्वनियों के बारे में जागरूकता। जो मैंने आपको ध्वनियों के बारे में बताया कि ध्वनि की जो सबसे छोटी यूनिट होती है कौन सी होती है? आपकी स्वनिम होती है, ठीक है। कौन सी होती है? आपकी स्वनिम होती है, जिसको आप लोग लिख लेते हो, जैसे मान लीजिए का लिख दिया, खा लिख दिया, आ लिख दिया, चा लिख दिया, कुछ भी आप लोगों ने यहां पर लिख दिया, ठीक है। जो मैंने आपको स्वर और व्यंजन के बारे में आपको बताया था, हर शब्द में आपको अलग अलग स्वनिम देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो यहां पर ध्वनियात्मक जागरूकता की बात हो रही है, यहां पर सीधा आ रहा है कि अपने विद्यार्थियों को आरंभ, मध्य और अंत की ध्वनियों को पृथक पृथक कर पहचानने में मदद कर रही है, यानी अलग अलग ध्वनियों को पहचानने के बारे में यहां पर बात कर रही है। कौन? आपकी रेखा। तो ध्वनियों की जागरूकता के बारे में क्या हो जाएगा? आपका ध्वनियात्मक जागरूकता हो जाएगा, ठीक है। I hope आप लोग इस बात को समझे। उसके अलावा अगर मैं बात करूं आपके आकृतिक मूलक जागरूकता की बात करूं, ठीक है, देखिए अगर मैं भाषा के जागरूकता की बात करूं, भाषा के प्रकार के बारे में बात करूं, तो भाषा के प्रकार में एक आपको देखने को मिलता है आकृतिक मूलक जागरूकता देखने को मिलती है। आकृतिक मूलक जागरूकता के अंदर जो भाषा के जो आपके शब्द होते हैं, वाक्य होते हैं, उनके बीच में यहां पर सहसंबंध पाया जाता है। क्या पाया जाता है? उनके बीच में यहां पर संबंध देखने को मिलता है, ठीक है। यानी कह सकते हो कि रचना के आधार पर यहां पर आपको सेम देखने को मिलते हैं। कैसे देखने को मिलते हैं, कैसे संबंध देखने को मिलता है, वो मैं आपको बताता हूं। देखिए अगर मैंने लिख दिया आपके सामने यहां पर, फॉर एग्जांपल मैं लिख देता हूं आपके सामने करता, मरता, डरता, और कुछ भी लिख दो जिसके लास्ट में क्या आ रहा है, ता, ता, ये ता आ रहा है। ता क्या आ रहा है? ता है यहां पर आपका प्रत्यय। प्रत्यय क्या होते हैं? जो किसी शब्दांश के लास्ट में जुड़कर उसका अर्थ बदल देते हैं, ठीक है। तो यहां पर ता ता आपके सामने आ रहा है, तो लेकिन सबके बीच में तो आपको संबंध देखने को मिल रहा है ना, ठीक है। या फिर अगर मैंने लिख दिया कर्ता, अगर मैंने लिख दिया करता या मैंने इसकी जगह लिख दिया करना, तो यहां पर भी दोनों का मीनिंग सेम आ रहा है, दोनों के बीच में संबंध को दिखा रहा है। तो ये होती है आपकी आकृतिक मूलक जागरूकता आपके सामने देखने को मिलती है, ठीक है। I hope आप लोग इसके बारे में समझेंगे। हालांकि एक और जागरूकता होती है, वो बहुत डिटेल में चली जाती है, जिसमें भाषा के परिवारों के बारे में बात करी जाती है। बट अगर हिंदी आपकी फैक्ट वाली पूछी जाती तो तब वो आपको देखने को मिलती है, बट Pedagogy वाला सेक्शन एग्जाम में देखने को मिलता है। अगली आपके सामने है चित्रमूलक जागरूकता, ठीक है। यहां पर जो बच्चा होता है पिक्चर्स के माध्यम से, चित्रों के माध्यम से अपना अंतर करता है, पहचान करता है। देखो ध्यान से समझना, आपके सीटेट के एग्जाम में सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था जो आपके स्वर्णिम विज्ञान जागरूकता के बारे में क्वेश्चन पूछा था कि बतिया निम्नलिखित में से स्वर्णिम जागरूकता, स्वर्णिम विज्ञान जागरूकता क्या क्या अर्थ है। तो वहां पर क्या अर्थ है, जहां पर आप लोग शब्दों के बीच में, रचनाओं के बीच में, वाक्यों के बीच में जो स्वर्णिम के बारे में परिवर्तन देखते हो, चेंज देखते हो कि इसमें क्या बदलाव आया, तो वही आपकी स्वर्णिम की विज्ञान जागरूकता कहलाई जाती है। तो चित्रमूलक जागरूकता की बात इसमें नहीं हो रही और किसी प्रकार के व्याकरण या ग्रामर से संबंधित जागरूकता की बात नहीं हो रही। यहां पर ध्वनियों को अलग अलग पृथक्करण पहचानने की बात हो रही थी, तो आंसर इसके अंदर आपका ध्वनियात्मक जागरूकता यानी कि फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो, फर्स्ट के साथ जा रहे हो, ठीक है। मरता सड़ता, अच्छा <laughs> ठीक है भाई, ऐसे ऐसा आंसर देते हो। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ठीक है। अगला आपके सामने दिया हुआ है निर्देशित पठन, ठीक है, यानी इसको आप लोग कह सकते हो गाइडेड रीडिंग। अब आपको समझ में आ जाएगा, अब आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। निर्देशित पठन, गाइडेड रीडिंग कौन करता है निर्देशित पठन? निर्देशित पठन यानी कि गाइडेड रीडिंग होता है आपका टीचर द्वारा, ठीक है, टीचर द्वारा होता है। टीचर जो है बच्चों को यहां पर निर्देश देता है, बच्चे निर्देश को मानकर अपनी यहां पर रीडिंग करते हैं, पढ़ाई करते हैं, ठीक है। तो ये आपकी प्राइमरी के अंदर भी यूज होता है, अपर प्राइमरी के अंदर भी इसका यहाँ पर यूज होता है, ज्यादातर अपर प्राइमरी के अंदर इसका देखने को मिलता है। तो जो निर्देशित पठन है वो विद्यार्थियों को उनकी जो पठन युक्तियां है, यानी कि जो उनके पढ़ने के प्रकार है, उसके विकास के माध्यम से पठन प्रक्रिया पर बेहतर अधिक अधिकार प्राप्त करने में मदद करता है। अब देखिए पठन के जो आपके उपकौशल है, चार प्रकार के उपकौशल है, ठीक है, जो आप लोगों को मैंने ऑलरेडी बताए हुए क्लास फर्स्ट के अंदर, ठीक है। तो चार उपकौशल है, जरा कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए कौन कौन से जो आपके उपकौशल होते हैं पठन के, ठीक है, ताकि पता लगे आप लोग मेरी सारी क्लास अटेंड कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, क्योंकि वहां से डेफिनेटली वो क्वेश्चन आता है, बट मैं उसको मैराथन में अब कराऊंगा क्योंकि क्लास के अंदर करा दिया था। बट इसने क्वेश्चन पूछा जो पढ़ने की युक्तियां उनके विकास के माध्यम से पठन क्रिया पर बेहतर अधिकार प्राप्त करने में कौन मदद करता है निर्देशित पाठन में। पहला डिकोड करने। अब देखिए डिकोड सिंपल है, आपके एग्जाम में पूछा हुआ है। डिकोड का क्या मतलब होता है? डिकोड का मतलब होता है जब बच्चा किसी भाषा को या किसी अर्थ को यहां पर समझ रहा होता है। जैसा आपने देखा होगा बहुत सारे वर्ड ऐसे आपके सामने आ जाते हैं जो आपकी HINDI Pedagogy के अंदर देखने को मिलते हैं, लैंग्वेज Pedagogy के अंदर देखने को मिलते हैं। अगर सिर्फ आपको उसका मतलब एक बार पता चल गया ना तो आप पूरे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर जाते हो। तो उसी प्रकार से जब छोटा बच्चा होता है उसके सामने कुछ शब्द ऐसे आते हैं जिसके बारे में उसको नहीं पता होता, तो टीचर वहां पर उसको गाइडेड रीडिंग देता है, उसको हेल्प यहां पर करता है, ठीक है, ताकि बच्चा डिकोड कर पाए ऐसे शब्दों को। जैसा मान लीजिए HINDI Pedagogy में भी आपने देखा है ना, बहुत सारे शब्द आते हैं जिनको आप नहीं समझ पाते, यार इसका मतलब क्या है, गूगल की हेल्प लेते हो फिर या उसका ट्रांसलेशन करते हो इंग्लिश के अंदर। उसी प्रकार से आप यहाँ पर बच्चा भी चीजों को क्या कर रहा होता है, डिकोड करना। तो यहाँ पर जो आपका गाइडेड रीडिंग जो होती है ना, वो पढ़ने के अंदर डिकोड करने में, चारों ऑप्शन के अंदर डिकोड डिकोड है, तो डिकोड करने में हेल्प करता है, टीचर हेल्प करता है कि बेटा देखो इसका मतलब ये है कि बेटा देखो हिंदी Pedagogy की टेंशन मत लो, मैं कराऊंगा आपके लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको गाइडेड रीडिंग करा रहा हूं, समझा रहा हूं आपको चीजें, ठीक है। और अर्थ निर्माण में मदद करता है, बिल्कुल ठीक बात है, अर्थ निर्माण में भी उनका मदद करता है। जो यहाँ पर Pedagogy के अंदर आपको डिफिकल्ट टॉपिक लग रहे हैं, मैं यहाँ पर आपको हेल्प कर रहा हूँ, स्कैफोल्डिंग आपको दे रहा हूँ और उनके अर्थ निर्माण में मदद भी करवा रहा हूँ कि देखो इसका ये मतलब होता है, इस प्रकार की ध्वन्यात्मक जागरूकता ये होती है, समन्वय ये होता है, जो जो चीजें मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो पहला आंसर आप पर सही हो जाएगा। कूटबद्ध करने में नहीं करता इसका आपका, साकार कल्पना करने में नहीं करता आपका, पठन करने में मदद नहीं करता, पठन करने में मदद करता है लेकिन अर्थ निर्माण करने में मदद करता है, क्योंकि पढ़ने का जो सबसे इफेक्टिव तरीका है, महत्वपूर्ण चीज मानी गई है, वो है आपकी मीनिंगफुल आपकी रीडिंग मानी गई है, ठीक है। यानी अर्थ समझकर जो पढ़ना होता है उसको सबसे इफेक्टिव माना गया। और सीटेट के अंदर ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो अगर आपके सामने पठन या पढ़ने की बात हो जाएगी तो पढ़ना आपका वही इफेक्टिव माना जाएगा जिसमें आप उसका अर्थ समझकर पढ़ रहे हो, यानी कि बस क्वेश्चन देखा पढ़ दिया, समझ में आया नहीं आया, लेकिन उसका अर्थ आपको पता होना चाहिए। सो राइट आंसर यहां पर आपका फर्स्ट यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग यहां पर बच्चों को डिकोड करना भी सिखाओगे जैसे मैं आपको यहां पर सिखा रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि भाषा के अंतःक्रियात्मक मॉडल, कौन सा अंतःक्रियात्मक मॉडल के बारे में विषम कथन यानी कि अपोजिट स्टेटमेंट कौन सा है, उसका यहां पर चयन करना है। तो भाई अभी चयन कर लेते हैं कौन सा है, ठीक है। आ, सुपर चैट भेजिए इन्होंने, भाई क्या भेजिए अमित कुमार ने, सर सीटेट के फॉर्म में कॉलेज और पिन कोड गलत हो गया। कोई बात नहीं अमित कुमार, वो बाद में ठीक हो जाएगा, उससे बड़ी दिक्कत नहीं है, आराम से पेपर देने चाहिए, ठीक है। भाषा के अंत अंतःक्रियात्मक मॉडल के बारे में गलत स्टेटमेंट का चयन करिए। देखिए भाषा का अंतःक्रियात्मक मॉडल कौन सा होता है, जहां पर जो बच्चे होते हैं वो आपस में इंटरेक्ट करके सीखते हैं। किससे इंटरेक्ट करते हैं? अपने दोस्त यार से करते हैं, जो उनके सहपाठी होते हैं, पीयर ग्रुप होते हैं, और अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट करते हैं। जैसे अभी हम लोग इंटरेक्ट कर रहे हैं, एक बच्चे ने पूछा अमित ने कि सर ऐसे ऐसे दिक्कत हुई है, मैंने कहा कोई बात नहीं, ठीक है, आराम से आप लोग इसको बाद में ठीक करा दे करा दोगे। अगर तब भी नहीं हुआ तो आप लोग सीबीएसई से जाकर ठीक करा सकते हो, जो आपके पटपड़गंज के अंदर यूनिट है। तो हम लोग यहाँ पर इंटरेक्ट कर रहे हैं, मैं मौखिक रूप से कर रहा हूं, आप लोग लिखित रूप से कर रहे हो, कमेंट बॉक्स में बताकर, ठीक है। तो भाषा का अंतःक्रियात्मक मॉडल है, क्या ये अच्छा मॉडल है या नहीं है, कमेंट बॉक्स में बताओ। इस प्रकार से अगर हम लोग इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे से तो हमारी भाषा का विकास होता है या नहीं होता? डेफिनेटली भाषा का विकास हमारा यहाँ पर होता है। तो इसके बारे में हमें अपोजिट स्टेटमेंट के बारे में बताना है। पारस्परिक संबंधों के प्रति समझ बनाने के रूप में भाषा, बिल्कुल ठीक बात है। जब आपस में हम लोग इंटरेक्ट करेंगे तो जो हमारे आपस में पारस्परिक संबंध है, जैसे मैं टीचर आप मेरे स्टूडेंट, तो हमारी आपस में समझ बनाने के रूप में भाषा का यहाँ पर इस्तेमाल हो रहा है, बिल्कुल ठीक बात है, ठीक है। तो यही तो आप लोग जब इंटरेक्ट करते हो आपस में या मुझसे इंटरेक्ट करो तो भाषा के माध्यम से इंटरेक्ट करते हो, तो पारस्परिक समझ यहाँ पर बनती है हम लोगों के बीच में। दूसरा, व्यक्तियों के बीच पारस्परिक सामाजिक लेन देन, जो समाज के अंदर जो लेन देन है उसको साधन के रूप में भाषा होती है। समाज का लेन देन कैसा होता है कि देखो भाई मैं आपकी सीटेट के भी मेरी मैराथन क्लास आने वाली है, अभी मैं यहां पर आपको पढ़ा रहा हूं, तो यहां पर आपके सामने मैंने जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ, सिखा रहा हूँ या जो मैंने आज तक चीजें सीखी है उसको मैं आप लोगों के सामने अभिव्यक्त कर रहा हूँ, ठीक है। आप लोग अभिव्यक्त कैसे कर रहे हो? आप लोग वीडियो को लाइक करते हो, दोस्त यार के पास शेयर करते हो, मुझे प्यार करते हो। तो यहाँ पर इस प्रकार से सामाजिक लेन देन की बात मैंने कही है। ये आप लोग अगर किसी से पैसे से की बात करें, आपने किसी को पैसे उधार दे दिए, ठीक है, कि ले भाई पांच हजार रुपए तुझे उधार दे दिए, उसने कहा ठीक है भाई पांच हजार उधार है। अगर आपके, आपने सही भाषा का यूज नहीं करा, आपने पांच को कुछ गलत बोल दिया सामने वाले के सामने, या बोल दिया कि ले भाई ऐसी ले ले, पांच हजार रुपए में तुझे उधार नहीं दे रहा, तुझे ऐसे दे रहा हूं, तो क्या वो आपको दोबारा पांच हजार देगा? कहेगा नहीं। आपने उस टाइम पर यह कहा था कि भाई इसको ऐसे ही दे रहा हूं तुझे, मैं क्यों दूंगा तुझे उधार। तो जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं, जब भाषा का वहां पर विकास होता है, तो सामाजिक लेन देन करने में भी भाषा का यूज होता है या नहीं होता? बिल्कुल होता है। प्रमाणिक संदेश भेजने में किसमें? प्रमाणिक संदेश भेजने और प्राप्त करने के साधन के रूप में भाषा है। जैसे अभी मैंने आपसे कहा प्रमाणिक संदेश, आपकी तरफ से एक प्रमाणिक संदेश आया, ऑथेंटिक मैसेज आया कि सर मेरी ये प्रॉब्लम है, सीटेट में ये नाम गलत है, क्या इसके अंदर कोई दिक्कत तो नहीं होगी? तो मेरी, आपने मुझे संदेश भेजा, मेरे पास प्राप्त हुआ और फिर मैंने आपको भी प्रमाणिक संदेश दिया कि डोंट वरी, इसका सोल्यूशन हो जाता है। अगर फिर भी सोल्यूशन नहीं हुआ तो हम आपके लिए खड़े हैं, फिर भी अगर नहीं हुआ तो सीबीएसई वाली यूनिट के अंदर जाना, एक महीने का प्रोसीजर होता है, डॉक्यूमेंट सबमिट करना हो जाएगा। यह किसकी वजह से पॉसिबल हुआ? जब हमने यहां पर भाषा के इंटरैक्टिव यानी अंतःक्रियात्मक मॉडल का यूज करा। अगला है व्याकरण और शब्दावली के परस्पर संबंध को स्थापित करने के साधन के रूप में। ग्रामर और जो आपकी वोकैब होती है ना, इनके संबंध को नहीं दर्शाता, ये ऑप्शन आपका यहां पर गलत है। व्याकरण की बात जहां पर भी करी जाएगी उसको देखते गलत काट देना, तो ये आपका नेगेटिव है और नेगेटिव का भाई आंसर नेगेटिव, फोर्थ आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते हैं हम आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या दिया हुआ है, यहां पर दिया हुआ है आपके सामने भाषा अधिगम। किसके बारे में? भाषा अधिगम, जब हम किसी भाषा को संसाधनों के माध्यम से सीखते हैं, ठीक है। ये भाषा अर्जन, भाषा अधिगम ऑलरेडी बता चुका हूं, वरना मैराथन के अंदर फिर बताऊंगा, क्योंकि आसान टॉपिक है, हर बार एग्जाम में आता है, ठीक है। तो भाषा अधिगम में जो आपकी मौन अवधि होती है, कौन सा होता है? जो आपका साइलेंट पीरियड होता है, वो चुनौतीपूर्ण और महत्वपूर्ण मान लीजिए वो होता है। क्या ये स्टेटमेंट सही है? क्या ये स्टेटमेंट आपका सही है या आंशिक रूप से सही है कि हाँ भाई हो भी सकता है, या गलत है, या तथ्यात्मक रूप से सही नहीं है? तो बताइए भाषा अधिगम में मौन अवधि के बारे में आप लोग मुझे बताइए क्या सही है गलत है, उसके बारे में आप लोग यहां पर बताइए, ठीक है जी। देखिए अब यहां पर बात हो रही है भाषा अधिगम के बारे में। जब बच्चा यहां पर किसी दूसरी भाषा को सीखता है संसाधनों के माध्यम से, जैसे बच्चे की मातृभाषा हिंदी है लेकिन उसको दूसरी भाषा सीखनी है, कौन सी? इंग्लिश, तो वहां पर उसको टीचर चाहिए, बुक चाहिए, इंग्लिश के ग्रामर के रूल उसको पता होने चाहिए। तो उसमें जो आपकी मौन अवधि होती है, ठीक है, आपको मैंने एक मेथड बताया होगा जो आपका मौन अवधि के अंदर इंक्लूड शामिल हो जाता है, ठीक है। तो जहां पर टीचर क्या काम करता है, चुप हो जाता है, और चुप होने के बाद बच्चों को कहता है बच्चों आपस में पढ़ो, आपस में समझो, और उसके बाद फिर उनसे क्वेश्चन पुटअप करता है। तो इस प्रकार का जो मौन पद्धति यहां पर अपनाता है टीचर, वो उसके लिए महत्वपूर्ण होती है। बच्चे आपस में इंटरेक्ट करते हैं, आराम से देखते हो, और टीचर बच्चों को ऑब्जर्व कर रहा होता है कौन सा बच्चा कैसे पढ़ रहा है, नहीं पढ़ रहा है, कहाँ उसको दिक्कत आ रही है। तो इसी प्रकार से जो मौन अवधि होती है, जो टीचर यहाँ पर होता है, तो टीचर यहाँ पर बच्चों को पूरा टाइम देता है आपस में पढ़ने के लिए, इंटरेक्ट करने के लिए और मन ही मन यहाँ पर पढ़ने के लिए, ठीक है। तो ये भाषा अधिगम में महत्वपूर्ण होता है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल आपका सही है, ठीक है, क्योंकि भाषा अधिगम के अंदर कई सारी अवधारणाएं होती है, ठीक है। और कई सारी अवधारणा के अंदर एक होती है चुनौती देने की अवधारणा। कौन सी? आपके सीटेट के एग्जाम में पूछा गया, कौन सी? चुनौती देने की अवधारणा। आपने देखा होगा, जैसे मैं अगर मौन अवधि की बात करूं तो टीचर यहां पर अगर आपका मान लीजिए साइलेंट हो गया, ठीक है, और साइलेंट होने के बाद उसने बच्चों को ऐसा डिफिकल्ट काम दिया या ऐसी डिफिकल्ट जो लैंग्वेज कभी-कभी आ जाती है, तो इस प्रकार चुनौतीपूर्ण अगर जो काम होते हैं तो वो चुनौतीपूर्ण जो काम होते हैं, कार्य होते हैं, अगर बच्चों को इस प्रकार देगा, बच्चों को चीजें समझ में आएगी, कंसेप्ट समझ में आएगी, बच्चों की भाषा का विकास होगा। उसके अलावा इसकी एक जो अवधारणा होती है वो होती है आपकी तल्लीनता। क्या होती है? वो होती है आपकी तल्लीनता, ठीक है। जब बच्चा किसी भाषा के अंदर सीखने के लिए तल्लीन होता है, यानी कि लगन से सीखता है, उसमें लीन हो जाता है, तो ये भाषा अधिगम में महत्वपूर्ण होती है नहीं होती? बिल्कुल भाषा अधिगम में महत्वपूर्ण होती है। उसके अलावा एक आपको देखने को मिलता है बोधगम्य निवेश देखने को मिलता है, ठीक है, जो स्टीफन क्रेसन के अंदर मैंने आपको बताया था, एक देखने को मिलता है आपका बोधगम्य निवेश देखने को मिलता है, जहां पर बच्चे की भाषा का जो लेवल होता है हम उसको यहाँ पर बढ़ाते हैं, ठीक है। तो ये आपका बोधगम्य निवेश होता है। मान लीजिए बच्चों को इंग्लिश सीखनी है तो हम उसके लिए एक ट्यूशन की व्यवस्था कर देंगे, एक अच्छा उसके लिए किताब ला देंगे, उसके लिए और भी जितना आज की डेट के अंदर संसाधन है, गेम उसको इंग्लिश में खेलेगा, मूवी इंग्लिश में देखेगा, तो इस प्रकार के साधन देंगे तो उसकी भाषा का क्षमता बढ़ेगा, तो आपका बोधगम्य निवेश होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से भाषा शिक्षा की कुछ यहाँ पर अवधारणाएं होती है, कंसेप्ट होते हैं जो मैंने आपको बताया, जो आपके एग्जाम में भी पूछे गए। उसके अंदर जो आपकी मौन अवधि होती है ये भी आपकी भाषा अधिगम में महत्वपूर्ण होती है। सो राइट आंसर यहां पर आपका फर्स्ट सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट की ओर। देखिए अगला आपके सामने क्या कहता है, ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर अगला। अगला आपके सामने दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सी शब्द रचना की प्रक्रिया है, उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। यानी आपको स्टेप बाय स्टेप बताना है कि किस प्रकार से शब्द रचना, शब्दों की रचना होती है, ठीक है। जैसा मान लीजिए पहले आपका शब्द निर्माण होता है या उद्धृत करना होता है, संयोजन होता है, मिलाना होता है। अब शब्द रचना की प्रक्रिया आप लोग बताइए, ठीक है। देखिए आप सभी को पता है वर्णों का जो सार्थक समूह है, किसका, जो आपका वर्णों का जो सार्थक समूह होता है, वर्णों के सार्थक समूह को ही क्या कहा जाता है, वर्णों के सार्थक समूह को ही आपका शब्द कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वर्णों के सार्थक समूह को ही आपका शब्द कहा जाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने कोई शब्द बना दिया, मैंने बना दिया वर्णों को मिला के का जमा मा जमा ला, तो मैंने बना दिया कमल बना दिया, ठीक है। एक शब्द मैंने बना दिया पर कमल बना दिया। तो जो शब्द रचना हुई है, इस शब्द रचना की जो प्रक्रिया होती है वो किस किस प्रकार से होती है, जरा उसके बारे में हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले अगर मैं आपके सामने बताऊं शब्द रचना के बारे में आपको बताऊं तो शब्द रचना के अंदर सबसे पहले इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है, पहले यहां पर शब्दों का निर्माण होता है। क्या होता है? कोई भी शब्द होता है तो शब्दों को गढ़ा जाता है, शब्दों का निर्माण होता है, पहला स्टेप यहां पर होता है। शब्दों का निर्माण होने के बाद उसको उद्धृत करा जाता है, यानी कि उनका क्लासिफिकेशन किया जाता है। जब भी आप किसी शब्दों की रचना करोगे तो रचना करने के बाद, शब्द का निर्माण करने के बाद उसका क्लासिफिकेशन होता है, वर्गीकरण होता है, ठीक है।
उसके बाद आपका संयोजन होता है, यानी कि उन शब्दों को फिर आप लोग मिला देते हो, ठीक है, उन शब्दों का यहाँ पर मिलाना होता है, या चौथे के अंदर आपने ले रखा है, या कह लीजिए उसके अंदर आपका जोड़ना होता है, जोड़ देते हो, और जोड़ने के बाद फोर्थ के अंदर या तो आप लोग इसका मिश्रण कह सकते हो, इसके थ्रू आपका जो मिलाना होता है। तो इस प्रकार जो शब्द रचना होती है उसका जो सीक्वेंस होता है ए बी सी डी ऐसे करके होता है। सो राइट आंसर यहाँ पर आपका फोर्थ आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो शब्द रचना की प्रक्रिया आपकी इस प्रकार से देखने को मिलती है। दोबारा आपकी एक चैट आ गई, ठीक है सर मैथ्स की पेपर टू की क्लास नहीं मिल रही है। सर भाई मैथ्स की पेपर टू की क्लास सिर्फ एप्लीकेशन के अंदर है, ठीक है, तो मैथ्स पेपर टू वहां पर देख सकते हो, वन की हो जाती है। तो हम लोग किसके बारे में थे, शब्द रचना के बारे में, तो इस प्रकार से ये आपका शब्द रचना का सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। शिक्षिका ने क्लास फोर्थ के विद्यार्थियों को छह छह के समूह में बांट दिया और उन्हें बिना अंत वाली एक लघु कथा दे दी, यानी एक छोटी कथा दे दी जिसका अंत ही नहीं है। उसके बाद उसने कल्पना करने, ठीक है, इमेजिनेशन करने, डिस्कशन करने, अंतिम रूप देकर कहानी का अंत लिखने के लिए कहा। इस गतिविधि के द्वारा शिक्षिका उनके किस कौशल को विकसित करना चाह रही है? नियंत्रित लेखन यानी कि कंट्रोल राइटिंग, या फिर निर्देशित लेखन यानी कि गाइडेड जो आपकी राइटिंग होती है, रचनात्मक लेखन यानी कि आपकी क्रिएटिव राइटिंग, या फिर आपका उत्पाद लेखन यानी कि प्रोडक्ट राइटिंग। बताइए सही आंसर क्या होगा। देखिए मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है, जब मैंने आपको बताया था लेखन के उपागम के बारे में, ठीक है, जब मैंने आपको लेखन उपागम के बारे में बताया था, ठीक है, यानी लेखन को लिखने के द्वारा सीखना आपका लेखन उपागम होता है। तो लेखन उपागम के अंदर मैंने आपको दो पार्ट बताए थे, I hope आपको याद होंगे कौन कौन से दो पार्ट बताए थे। एक बताया था लेखन का आपका उत्पादक उपागम, ठीक है, एक बताया था आपका उत्पादक उपागम, दूसरा बताया था आपका लेखन का प्रक्रिया उपागम, ठीक है, लेखन का प्रक्रिया उपागम। तो लेखन का जो प्रक्रिया उपागम है, मुझे आप लोग बस ये बता दीजिए, जो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं, लेखन के प्रक्रिया उपागम यानी लेखन का, लेखन को किस प्रकार हम लोग यूज करते हैं, यानी किस प्रकार लिखना सीखते हैं, तो उसकी प्रक्रिया जो होती है, तो उसका पहला स्टेप कौन सा मैंने आपको बताया था, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और जो नए बच्चे मेरी क्लास फर्स्ट देख लेना हिंदी की, वरना मैराथन देख लेना, सभी आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहां पर जो ऑप्शन दिए हुए, उस ऑप्शन में यह कहा हुआ है कि उन्हें बिना अंत वाली एक लघु कथा दे दी, छोटी कथा दे दी, और उसके बाद कहा कि भाई इस पर चर्चा करो, कल्पना करो कि इस कथा के अंदर क्या कहा गया है, क्या निष्कर्ष निकल रहा है, क्या मैसेज आपको मिला है। तो इस गतिविधि के द्वारा वो क्या करनी चाह रही है, बताइए। अब आप लोग बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो, आप लोग यहाँ पर अलग अलग आंसर के साथ जा रहे हो, ठीक है, किसके साथ जा रहे हो, अलग अलग के साथ जा रहे हो। देखिए यहां पर सीधा हो जाएगा आपका रचनात्मक लेखन। तो यहां पर उनकी क्रिएटिविटी को देखना चाह रही है, उसने एक छोटी सी कथा दे दी और कहा कि भाई अब इसके ऊपर चर्चा करो, कल्पना करो, ठीक है, कोई भी छोटी कहानी दे दी, उसके ऊपर चर्चा करवा रही है और कह रही है इसको कंप्लीट यहां पर करो, तो बच्चा यहां पर चर्चा करेगा, ठीक है, यार इसका ऐसा नहीं ऐसे भी हो सकता था, कल्पना करेगा, अगर मैं उसकी जगह होता ना मैं ये वाला काम कर देता।
और यहाँ पर अंतिम रूप देकर कहानी का अंत लिख देगा कि मैडम इसका अंतिम रूप ये हो सकता है। बट जो भी बच्चे ये चीज यहाँ पर करेंगे उन सभी के बीच में यहाँ पर विभिन्नताएं देखने को मिलेगी। कुछ और यहाँ पर अंतिम रूप लिखेंगे, कुछ और अंतिम रूप लिखेंगे, कुछ और निष्कर्ष निकालेंगे, कुछ और अलग निष्कर्ष निकालेंगे। प्रत्येक बच्चा यहाँ पर अलग अलग चीज निकालेगा, यानी कि अपने अपसारी चिंतन का यहाँ पर यूज करेगा, यानी कि यहाँ पर आपकी रचनात्मक लेखन का वो यहाँ पर यूज करेगा, ठीक है। सो राइट या आंसर यहाँ पर आपका रचनात्मक लेखन हो जाएगा। कंट्रोल राइटिंग तब होती जब यहाँ पर वो उनको इस प्रकार के डिस्कशन की बात नहीं कहती और कहती कि मैं ही बताऊंगी कि इसका अंत यहाँ पर कैसे होता है। निर्देशित लेखन गाइडेड राइटिंग होती जब इनके साथ वो हेल्प करती कि बेटा आपने कल्पना कर ली, चर्चा कर लिया, अब इसका अंतिम रूप लिखो। अब बच्चा अंतिम रूप के अंदर फंस गया, अब वहां पर उसको गाइड कर रही है कि देखो ये कहानी ऐसे ऐसे चलती आ रही है तो इसका अंतिम रूप ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो यानी वहां पर अगर आपको निर्देशित लेखन देती, बट ऐसे इसने कुछ नहीं करा, तो उसने क्या काम करा, रचनात्मक लेखन का यहां पर यूज करा कि बेटा खुद अपने आप इसका निष्कर्ष निकालो। राइट आंसर आपका थर्ड यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। आप लोग बिल्कुल सही जा रहे हो। प्रियंका रामवीर कौन सा गया आपका, बिल्कुल सही आपने कहा। यहां पर होता है आपका पहला स्टेप ब्रेन स्टॉर्मिंग। कौन सा होता है पहला स्टेप? ब्रेन स्टॉर्मिंग, बिल्कुल ठीक बात है। यानी सभी आप लोग मेरे स्टूडेंट हो जो ऑलरेडी वीडियो देखते हो, ये सब मैं आपको उसमें कराऊंगा मैराथन के अंदर, ठीक है। आज सिर्फ आपकी ज्यादातर हार्ड चीजें या कुछ क्वेश्चन आपके मॉडरेट है, आज कोई ऐसे नहीं कराऊंगा जो ऑलरेडी मैं आपको करा चुका हूं। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर आ गया। क्लास फिफ्थ का मंजीत अपने अध्यापक से अलग शैली में बात करता है, अपने मित्रों से कुछ अलग तरीके से करता है, और जो दो वर्ष का जो बच्चा होता है उससे कुछ अलग तरीके से बात करता है, ठीक है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि मंजीत जानता है कि सामाजिक स्थितियों में जो भाषा का प्रयोग होता है किस तरीके से करना होता है, तो भाषा के इस गुण को किस रूप में विकसित किया जाना है वो आपको बताना है। क्या यहाँ पर वाक्यगत की बात होती है, वाक की बात हो रही है, स्पीच की यहाँ पर बात हो रही है, क्या यहाँ पर स्पीच की बात हो रही है, प्रकृतिवादी की बात हो रही है, अर्थगत की बात हो रही है, या फिर उपयोगितावादी की बात हो रही है? बताओ यहाँ पर जो मंजीत होता है किस प्रकार से यूज करता है। अगर उसको टीचर मिलता है तो टीचर से कहता है नमस्ते सर, कैसे हो आप सर, ठीक है, I hope आपने अच्छा पढ़ा दिया होगा सर, सर मुझे ये चीज समझ में नहीं आई। अगर वो अपनी किससे मिलता है, मित्रों से मिलता है, और भाई बीड़ी क्या हाल है तेरे, ठीक है, और कहाँ टाइम पास कर रहा है, कहाँ धक्के खा रहा है, ठीक है, कहाँ परेशान है। और दो वर्ष के बच्चे से कैसे बात करेगा, अरे मेरा बेटा, मेरा बाबू आजा मेरी गोदी में आजा, इस प्रकार से बच्चा बच्चे के साथ वो मंजीत यहाँ पर बात करता है, ठीक है। और अपने दूसरे बच्चों के साथ जो रात को उसको बच्चा मिलता है उसके साथ भी कैसे बात करेगा, उसके साथ भी अलग बात करेगा, ठीक है। वहां पर अपने दोस्त यारों की भाषा यूज नहीं करेगा, वरना उसका छोड़ बड़ा बाबू छोड़कर उसको भग जाएगा। तो यहाँ पर मंजीत क्या काम कर रहा है, कौन सी चीज का यूज कर रहा है, भाषा के किस गुण को विकसित कर रहा है। देखिए यहाँ पर स्पीच यानी वाक्यगत का यूज नहीं कर रहा, ठीक है, कि सिर्फ आपका बोलता जा रहा है, वो कंडीशन के अकॉर्डिंग अपनी भाषा का यूज कर रहा है, तो वाक्यगत तो नहीं होगा, किसी बोलता ही जा रहा है, समझ नहीं कर रहा। प्रकृतिवादी जब किसी भाषा को अर्जित यहां पर किया जाता है, अर्जन किया जाता है, प्रकृति में यहां पर इंटेक्ट करके सीखा जाता है, तो प्रकृतिवादी का भी यूज नहीं कर रहा। मंजीत यहां पर चालू है, सभी से अलग अलग भाषाएं बोल रहा है। अर्थगत यहां पर अर्थ भी नहीं है, जैसे अपने छोटे और बड़ू छोटे और बच्चे बड़े से जो उसका छोटा और बच्चा बड़ा है उनसे अलग अलग भाषा का यूज करेगा, ठीक है। टीचर से ऐसी भाषा नहीं बोल सकता, अपने दोस्त यार से नहीं बोल सकता कि और बाबू तूने खाना खाया, दोस्त कहेगा भैया तू पागल हो गया है क्या, ठीक है।
तो वो भी नहीं कर सकता। वो यहाँ पर जो यूज कर रहा है उपयोगितावादी का यूज कर रहा है, भाषा के किस गुण का, उपयोगितावादी का, जहां पर उसको अप्रोप्रिएट लगता है वहां पर उस भाषा का यूज करता है, उसका उपयोग करता है, स्थिति के अकॉर्डिंग यहाँ पर यूज करता है। तो मंजीत यहाँ पर बहुत चालू है, राइट आंसर यहाँ पर फोर्थ यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, फोर्थ यहाँ पर ठीक हो जाएगा। अरे आप लोग बयालीस हजार पहुंच गए आज, <laughs> मैंने तो ध्यान ही नहीं दिया, ठीक है। चलिए भाई देखते हैं अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, एक मां ने इस बात की ओर ध्यान दिया कि उसकी जो बच्ची होती है वो कभी-कभी ऐसे शब्द बोल जाती है जो ना तो उसने कभी किसी वयस्क यानी बड़ों से सुने हैं और ना ही अपने भाई और बहनों से सुनी है। तो इस बात को लेकर वह भ्रमित है, कंफ्यूज है, क्योंकि उसका मानना है कि बच्चे अपने परिवार और आसपास के परिवेश में लोगों का अनुकरण करके यानी उनका कॉपी करके भाषा को सीखते हैं। बिल्कुल ठीक कह रही है माँ कि बच्चा जो होता है भाषा अर्जन करता है अपने परिवार से इंटरेक्ट करके करता है, जो उसकी मातृभाषा होती है, पहली भाषा होती है। लेकिन यहाँ पर बच्चे ने कुछ ऐसा वर्ड बोल दिया, अपनी मम्मी से बोल दिया कि ओ मम्मी इधर को आओ, ठीक है, या मम्मी से इस प्रकार बोल दिया कि क्या रे मम्मी आजकल बड़ी टेढ़ी चल रही है, खाना सही टाइम पर नहीं दे रही है। तो मम्मी ने कहा यार मैं ये तो हमारे घर में कोई नहीं बोलता, और इस प्रकार की भाषा कैसे बोल रहा है बच्चा। तो भ्रमित हो गई कि मेरा ही है किसी और का है, ठीक है। तो यहां पर उसका जो ये मत है कि किसके जो आपकी प्रतिध्वनित है ये किससे मेल खाता है वो आपको बताना है। पहला आपके सामने दिया हुआ है बहुभाषावाद यानी कि मल्टीलिंगुअलिज्म की बात हो रही है, जहां पर जो बच्चा होता है अलग-अलग भाषाओं वाले जो व्यक्ति होते हैं उनसे यहां पर इंटरेक्ट करके सीखता है। क्या यहां पर बहुभाषावाद की बात हो रही है, जिसके बारे में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने इसको एक बड़े महत्वपूर्ण संसाधन के रूप में माना है, क्योंकि जो बच्चा होता है अलग-अलग व्यक्तियों से क्लास में अलग-अलग बच्चों से जो भाषा सीखता है तो उसके शब्द भंडार में वृद्धि करते हैं, कल्चर जो बच्चा एक दूसरे का कल्चर होता है उसको रिस्पेक्ट करते हैं। क्या ये हो जाएगा? क्या यहाँ पर सहजवाद यानी कि आपके प्रकृतिवाद की बात हो रही है, जो बच्चा प्रकृति में अपनी भाषा को अर्जित कर लेता है, अर्जन कर लेता है, जो उसकी प्राथमिक भाषा होती है। क्या यहाँ पर व्यवहारवाद की होती है, जब बच्चा किसी दूसरे के व्यवहार को कॉपी करके किसी भाषा को सीखता है, क्या व्यवहारवाद की बात हो रही है? या किसी रचनावाद की बात हो रही है, जब बच्चा अपनी भाषा में कुछ नए शब्दों का नए शब्दों का यहाँ पर यूज करता है या भाषा को अलग प्रकार से प्रस्तुत कर रहा है, क्या यहाँ पर उसकी बात हो रही है? तो बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा। देखिए आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो, आप लोग यहाँ पर जा रहे हो डीडी के साथ, रचनावाद के साथ जा रहे हो। अच्छा, इसलिए मैंने कहा था आज थोड़ा सा निकल जाएगा तेल, अभी एक के साथ जा रहे हो। आंसर इसके अंदर आपका व्यवहारवाद हो जाएगा, जब किसी के व्यवहार को कॉपी करके बोलता है। अगर उसने बच्चे ने, छोटे बच्चे ने अपनी माँ से बोल दिया ए माँ इधर आ, ठीक है, तो तेरे को पता नहीं है इसको खाना ऐसे लेकर आता है, घुपाऊ क्या चाकू, चाकू घुपाऊ, तो इस प्रकार की अगर भाषा बोल गया, माँ ने कहा ऐसा तो कोई बोलता नहीं है, इसका पिताजी ठीक बोलता है इससे तो ज्यादा, ठीक है। तो उसे जरूर लगा कि बच्चे ने कहीं ना कहीं से ये वर्ड सुने, और कहां से सुन सकता है, क्या पता यूट्यूब पर कोई मूवी देख रहा हो, बच्चे ने वहां से कॉपी कर ली उस भाषा को, या मूवी देख रहा हो टीवी के अंदर, या कोई गली के अंदर कोई बोलता हो पड़ोस के अंदर। तो जब किसी के व्यवहार को देखकर बच्चा कॉपी करता है तो ये आपका व्यवहारवाद हो जाएगा, आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, अगला आपके सामने दिया हुआ है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन।
अगला आपको दिया हुआ है कि सुजाता अपने विद्यार्थियों को वाक्य संरचना यानी जो सेंटेंस होता है उसके स्ट्रक्चर को यहां पर सिखा रही है, ठीक है भाई। जैसे मान लीजिए कोई सेंटेंस का स्ट्रक्चर है, मैं सेंटेंस लिख देता हूं, मैंने सेंटेंस लिख दिया कि सचिन अच्छा है, ठीक है, सचिन अच्छा है। अब इस सेंटेंस के स्ट्रक्चर को सिखा रही है, ठीक है। मान लीजिए इसमें कर्ता का यूज सिखा रही है, क्रिया का यहां पर यूज सिखा रही है, विशेषण का यहां पर यूज सिखा रही है उसको। तो वह ड्रिल की विकल्प सूची का प्रयोग कर रही है। किसकी ड्रिल? ड्रिल का मतलब क्या होता है? ड्रिल का मतलब होता है जब बच्चा यहां पर कॉपी करता है। क्या करता है? जब बच्चा यहां पर बच्चा कॉपी करता है, यानी कि बच्चा अपना करता है रोट लर्निंग करता है। बच्चा क्या काम करता है? अपना रोट लर्निंग करता है, यानी चीजों को रटता है। इसने कह दिया ड्रिल की विकल्प सूची का यूज कर रहा है, यानी कि बच्चा यहां पर रोट लर्निंग यानी कि कॉपी नहीं करेगा। जो यहां पर सुजाता उसको चीज सिखा रही है वो ड्रिल की विकल्प सूची। ड्रिल की विकल्प सूची क्या होगी? जब बच्चा अपने आप चीजों को समझ कर कर रहा है, जब बच्चा ये जो शब्द संरचना उसके सामने, वाक्य संरचना सॉरी उसके सामने, जब इस चीज को यहां पर समझ रहा है, ना कि इसको ड्रिल कर रहा है, तो ड्रिल की जो विकल्प सूची है, ड्रिल की विकल्प सूची क्या पर हो जाएगी? जहां पर बच्चा ग्रामर को सीख रहा है, समझ रहा है ग्रामर को, ठीक है, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बैठा रहा है ग्रामर के बारे में, तो वह भाषा शिक्षण के किस उपागम का, किस अप्रोच का यूज कर रही है? क्या यहां पर आपके संरचनात्मक का यानी कि आपका स्ट्रक्चरल अप्रोच का यूज कर रही है, सेकंड व्याकरण अनुवाद का यानी कि ग्रामर ट्रांसलेशन का, तीसरा संप्रेषणात्मक का, या फिर फोर्थ आपके रचनात्मक का। बताइए यहां पर किसका आंसर आपका सही हो जाएगा, किसके साथ यहां पर आप लोग जा रहे हो, ठीक है। अलग अलग आंसर आज काफी मुझे देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। देखिए आंसर इसमें हो जाएगा आपका संरचनात्मक मेथड। कौन सा मेथड? आपका संरचनात्मक मेथड। देखिए एक मैंने आपको बताई हुई है प्रत्यक्ष विधि, डायरेक्ट मेथड, जहां पर किसी भाषा को प्रत्यक्ष रूप से सीखा जाता है, उसमें मदर टंग की जरूरत नहीं होती। हमें अगर मान लीजिए इंग्लिश सीखनी है तो इंग्लिश लोगों को दोस्त बना लो, जो इंग्लिश बोलते हैं अंग्रेजों को दोस्त बना लो, उनके साथ इंटरेक्ट करो। जहां पर अंग्रेज रहते हो वहां पर कुछ समय रह लो, आप लोग उस भाषा को अपने आप ही सीख जाओगे। क्यों? इंटरेक्ट करके, ठीक है, कॉपी करके, इमिटेशन करके। तो व्याकरण अनुवाद विधि के अंदर कुछ कमियां रह गई थी, तो उसके सुधार के लिए आपके संरचनात्मक मेथड आया था, जहां पर किसी भाषा को एक स्ट्रक्चर वे के अंदर सीखा जाता है। जैसा आपने देखा होगा कुछ रिक्शा वाले, ऑटो वाले क्या होते हैं, इंग्लिश बोल लेते हैं, बट वो प्रॉपर इंग्लिश नहीं बोलते, बट उनको बोलना आता है। क्यों? वो इंग्लिश को प्रत्यक्ष विधि के माध्यम से सीख जाते हैं, ठीक है, लेकिन उनको एक प्रॉपर वे में नहीं आता। इसकी जगह आर भी लगाने की कोई बात नहीं, इंग्लिश तो बोल रहे हैं। तो यहां पर संरचनात्मक मेथड आता है, जहां पर व्याकरण मेथड के माध्यम से, यानी व्याकरण के माध्यम से व्याकरण के जो रूल होते हैं उनको समझकर भाषा सीखी और यहां पर सिखाई जाती है। तो आपका संरचनात्मक मेथड होता है, ठीक है। अब यहां पर ड्रिल की विकल्प सूची की बात हो रही है, यानी बच्चों को यहां पर कॉपी नहीं करनी, रोट लर्निंग नहीं करनी। तो यहां पर क्या काम करनी है, यहां पर उसको ग्रामर के रूल समझने हैं, चीजें समझनी है, अपनी अंडरस्टैंडिंग करनी है कि अगर मैं यहां पर दूसरी भाषा बोलूंगा तो मैं यहां पर उसके सही प्रोनाउंसिएशन के साथ, सही यहां पर उसके वोकैब के साथ यहां पर यूज उसको करूंगा। व्याकरण का अनुवाद नहीं हो रहा, ग्रामर का ट्रांसलेशन यहां पर नहीं हो रहा, संप्रेषणात्मक तो आपका हो ही नहीं रहा है, ठीक है। कम्युनिकेशन कैसे हो जाएगा जब तक वो ड्रिल की विकल्प सूची के अंदर समझेगी नहीं तो कैसे संप्रेषणात्मक हो जाएगा। और रचनावाद तो ये आपका किसी प्रकार से है नहीं। राइट आंसर यहां पर आपका संरचनात्मक यानी कि फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। बढ़िया भाई, हम लोग चवालीस हजार पर पहुंच गए, देखते हैं आज हम लोग पचास हजार लाइव पहुंचेंगे या नहीं पहुंचेंगे, देखते हैं, ठीक है। मैराथन से पहले पचास हजार लाइव आज के अंदर देखते हैं हमारा होता है या नहीं होता, ठीक है।
चलिए बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अगला क्या कहता है, देखिए ये क्वेश्चन मैंने इसी से जुड़ा हुआ है, ठीक है, ये ये मत समझना अलग क्वेश्चन है, ये मैंने आप जानकर लिया था। देखिए क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, प्रतिस्थापन यानी कि जो विकल्प सूची है वो किसके शिक्षण में इस्तेमाल की जाती है। देखो यहां पर क्या दिया था क्वेश्चन, मैं मेरा एक क्वेश्चन लेने का मतलब ये है कि जो मैं यहां पर आपको कंसेप्ट बताता हूं, जो क्वेश्चन बताता हूं ना, वो सारे प्रीवियस ईयर के जो एनालिसिस होता है उसके आधार पर चीज आपको बताता हूं। तो जैसा आपके सामने क्वेश्चन आ गया ड्रिल की विकल्प सूची, तो ड्रिल की विकल्प सूची की बात आ गई, जहां पर बच्चों को कॉपी नहीं करनी पड़ती, इमिटेशन नहीं करना पड़ता यहां पर, तो ड्रिल की विकल्प सूची आ गई थी, तो आप लोग संरचनात्मक के साथ गए थे। अब यहां पर क्वेश्चन आपके सामने यही है कि यहां पर विकल्प सूची की बात हो रही है, किसकी विकल्प सूची की बात हो रही है, प्रतिस्थापन विकल्प सूची की बात होती है। और ये जैसे ड्रिल यानी कि रोट लर्निंग से समझ के और यहां पर गई, तो किसके शिक्षण में यूज होती है, ग्रामर के अंदर, कविता के अंदर, शब्दार्थ के अंदर, रचनात्मकता के अंदर। इसका तो सही आंसर बता दो, ये तो बिल्कुल पहले वाला क्वेश्चन है, तो समझाने के लिए लिया था कि देखो कई सारे जो कंसेप्ट होते हैं आपस में जुड़े रहते हैं, एक कंसेप्ट होता है उस कंसेप्ट से जुड़े कई क्वेश्चन निकलते हैं जिसको एग्जामिनर पूछता है, ठीक है। अब बताओ किसके साथ आप लोग यहाँ पर दे रहे हो। जब तक एक बच्चे का मैसेज आया, सर नमस्ते सर, मुझे भी अपना आशीर्वाद दे दीजिए कि इसमें आ, मैं सीटेट दोनों पेपर पास कर जाऊं, पिछली बार कुछ नंबर से छूट गया था सर। Don't worry Pawan Kumar, सभी के साथ आशीर्वाद है। मैं तो भाई देखिए अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रहा हूं और आप लोग भी अगर पूरी मेहनत करोगे, इतना मैं भरोसा आपको दिलाता हूं, आप सीटेट को फाड़ कराओगे बढ़िया तरीके से, ना सिर्फ पास होगे, बढ़िया तरीके से उदय कराओगे, ठीक है। तो भाई सभी को आशीर्वाद है। क्या आंसर हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो? बिल्कुल आसान सा यार, व्याकरण। किसके साथ? व्याकरण यानी कि संरचनात्मक के साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो। फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट आपको दिया हुआ है जो स्किल्स होती है, कौशल होते हैं, उनके उस समूह को क्या कहेंगे जो बच्चे औपचारिक पठन निर्देश में, किसने फॉर्मल अपना पठन निर्देश में पढ़ने के निर्देश शुरू करने से पहले विकसित कर लेते हैं, ठीक है, और जो बाद के जो एकेडमिक जो स्किल्स होती है उसके लिए बुनियाद प्रदान करता है। क्या ये उद्गामी साक्षरता है जिसको एमरजेंट आपकी लिटरेसी के नाम से जाना जाता है, जिसको जाना जाता है एमरजेंट आपकी लिटरेसी के नाम से जाना जाता है, या उद्गामी आपका समाधान है, या फिर उद्गामी पाठ्यचर्या है, या फिर आपका उद्गामी गुणधर्म है? बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है। हम लोग अभी पहुंच गए चौवालीस हजार पे ही अभी हम लोग चल रहे हैं, ठीक है। देखिए अगर मैं बात करूं एमरजेंट लिटरेसी की बात करूं, यानी कि उद्गामी साक्षरता की बात अगर आपके सामने करूं, उद्गामी साक्षरता, देखिए आपने कभी एक चीज नोटिस की है, जब बच्चा स्कूल के अंदर जाता है, जब बच्चा स्कूल के अंदर जाता है तो स्कूल के अंदर बच्चा जाकर अपनी औपचारिक शिक्षा शुरू कर देता है, ठीक है, जो उसकी फॉर्मल एजुकेशन होती है, औपचारिक शिक्षा बच्चे की होती है, स्कूल में जाकर शुरू कर देता है। लेकिन स्कूल से पहले किससे, आपके स्कूल से बच्चा पहले बच्चा कौन सी भाषा का यूज करता है, बच्चा अपनी अनौपचारिक भाषा का यूज करता है। किसका यूज करता है? बच्चा अपनी अनौपचारिक भाषा का यूज करता है। बच्चे की अनौपचारिक भाषा कौन सी होती है? बच्चे की अनौपचारिक भाषा होती है उसकी मदर टंग, यानी कि जो उसकी मातृभाषा होती है, कौन सी होती है? जो बच्चे की यहाँ पर मातृभाषा होती है वो उसकी बच्चे की अनौपचारिक यहाँ पर भाषा होती है। तो आपने यहाँ पर यही क्वेश्चन दिया हुआ है कि औपचारिक पठन निर्देश यानी औपचारिक पढ़ने के निर्देश शुरू करने से पहले विकसित कर लेता है, यानी जो अनौपचारिक रूप से अगर सीख लेता है और जो बाद के एकेडमिक स्किल के लिए बुनियाद प्रदान करता है, बिल्कुल करता है। मातृभाषा आधारित बहुभाषिकतावाद की बात होती है ना, जो आपके सीटेट के एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, मातृभाषा आधारित बहुभाषिकतावाद की बात होती है, यानी जब बच्चा अपनी मातृभाषा के आधार पर अन्य भाषा स्कूल के अंदर सीखता है, क्योंकि बच्चे की मातृभाषा को हमें बड़ा महत्वपूर्ण मानना है, जो शिक्षण भी बच्चों को स्कूल के अंदर क्लास एट तक देना है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अकॉर्डिंग वो उसकी मातृभाषा में देना है, तो इसलिए उसकी मातृभाषा बहुत महत्वपूर्ण होती है। और अनौपचारिक शिक्षा में बच्चा मातृभाषा में यहाँ पर चीजें सीखना शुरू कर देता है अनौपचारिक रूप से। मान लीजिए बच्चे को यहाँ पर कोई चीज लेनी है, ठीक है, तो बच्चा उंगली कर देता है कि मम्मा ये ये दो, तो वहां पर पेरेंट्स को पता लग जाता है कि यार ये इशारा कर रहा है, यानी साइन लैंग्वेज का कुछ यूज कर रहा है, ये बच्चे को ये चीज चाहिए। जब बच्चा यहाँ पर बड़ा हो जाता है, यानी बच्चा औपचारिक रूप से भाषा सीखना शुरू कर देता है, वो सीधा कहेगा मम्मा मुझे बोतल दे दो, मुझे प्यास लग रही है, पानी पीना है, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका उद्गामी साक्षरता हो जाता है, यानी कि एमरजेंट लिटरेसी होती है, जो बच्चा यहाँ पर अनौपचारिक रूप से बच्चा अपनी मातृभाषा को सीखता है, तो एमरजेंट लिटरेसी इसको जाना जाता है। सो राइट आंसर यहाँ पर आपका फर्स्ट हो जाएगा। एमरजेंट आपके समाधान की बात नहीं हो रही यहाँ पर, न एमरजेंट का कोई आपके पाठ्यचर्या की बात हो रही है। बच्चा अनौपचारिक रूप से सीख रहा है तो क्या पाठ्यचर्या इसके अंदर अपना यूज करेगा, और गुण धर्म तो आपका होगा नहीं। सो राइट आंसर आपका पहला यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा एक और आई है क्या कोई, एक और सुपर चैट आई है, कितनी सुपर चैट भेजते हो भाई आप, ठीक है। आ, सर मैंने बीए इंग्लिश ऑनर्स से किया है और सीटेट में language first Hindi language to Sanskrit लिया, इससे आगे बीपीएससी में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सोनू कुमार यादव, इससे प्रॉब्लम नहीं होगी कि आप कोई सी भी दो लैंग्वेज ले सकते हो, उससे आपके कोर्स से मतलब नहीं होता कुछ भी, ठीक है। तो आप कोई सी भी लैंग्वेज ले सकते हो, इससे फर्क नहीं पड़ता सीटेट में, ठीक है, बेफिक्र रहना जो आप बीपीएससी के लिए कर रहे हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर कि जब एक शिक्षार्थी को नई भाषा सिखाते हैं लेकिन वह उसे बोलता नहीं है, तो इस अवधि को क्या कहा जाता है? क्या यहां पर वाक उद्यमान की बात हो रही है, मूक की बात हो रही है, प्रारंभिक उत्पादन की बात हो रही है, या यहां पर उद्यमान की बात हो रही है? बताओ सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, किसके साथ यहां पर आप लोग जा रहे हो, ठीक है। पहले तो देखो उद्यमान आ गया, ठीक है, तो उद्यमान का मतलब ही आपको पता होना चाहिए, ठीक है, यानी उभरता हुआ कह सकते हो, बढ़ता हुआ, या होनहार आप लोग इसको कह सकते हो, ठीक है, उभरता हुआ, होनहार आप लोग इसको कह सकते हो, बढ़ता हुआ आप लोग इसको कह सकते हो। बस ऐसे ऐसे ही कुछ वर्ड आते हैं जो आपकी लैंग्वेज Pedagogy के अंदर आता है, जैसे HINDI Pedagogy के अंदर यही बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। अब क्वेश्चन यहां पर दिया, जब एक शिक्षार्थी नई भाषा तो सीख ली लेकिन उसको बोल नहीं पा रहा, इंग्लिश तो सीख ली बट बोल नहीं पा रहा, संस्कृत सीख ली बट उसको बोल नहीं पा रहा, तो यहां पर क्या काम कर रहा है, इस अवधि को क्या काम कहेंगे, वाक्य उद्यमान कहेंगे या मूक कहेंगे? देखो वाक उद्यमान तो जब कहते हैं जब वो बच्चा यहां पर बोलने लग जाता, ठीक है, ए बी सी सभी के साथ आप लोग जा रहे हो। <laughs> वाक्य उद्यमान यानी कि जो स्पीच के उभरने की बात होती, अगर उसकी स्पीच उभरती, ठीक है, अगर उसकी स्पीच उभरती तो यहां पर वो दूसरी भाषा बोलता नहीं, बिल्कुल बोलता, तो वाक्य उद्यमान तो आपका होने सरा, इसको कहा जाएगा आपका इस अवधि को मूक अवधि कहा जाएगा। समझ तो गया बट बोल नहीं पा रहा, मूक है, चुपचाप मतलब बोल नहीं सकता, ठीक है, तो मूक आपका हो जाएगा। प्रारंभिक उत्पादन नहीं होगा, उद्यमान उभरता हुआ तो आपका होने का नहीं, वरना इस भाषा को जरूर सीखता। सेकंड आंसर आपका मूक हो जाएगा।
ये क्वेश्चन लेने का मतलब ये है कि कुछ ऐसे आपके वर्ड आते हैं जिसके अंदर समझने के अंदर थोड़ी प्रॉब्लम होती है, इसलिए इससे पहले जो क्वेश्चन आता है डिकोड का, तो आपको ऐसे ही वर्ड को डिकोड करना है, उनको समझना है, जिससे आपकी Pedagogy आसान हो जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर एक और क्वेश्चन आ गया, ठीक है। देखो आपके सामने वही ध्वन्यात्मक जागरूकता से रिलेटेड एक और चीज आई है, ठीक है। देखो ये जो आपके सामने स्वनिम है ना, तो स्वनिम के बारे में अगर आपको अच्छे तरीके से डिटेल से पढ़ना है, जैसे मैंने जो स्वनिम के बारे में अच्छे से पढ़ा है वो आपकी इग्नू की बीएड की किताबों के अंदर पढ़ा है, ठीक है। या फिर आप लोग, अ, एनसीईआरटी के अंदर पढ़ते हो, वहां पर ध्वन्यात्मक जागरूकता के बारे में दिया हुआ है। लेकिन मैं आप एक बात बात कहूं, आप लोग कहीं से भी नहीं पढ़ोगे। क्या सोच रहती है, अरे ये सचिन सर तो कर ही रहे, हम क्यों टेंशन उठाएंगे, अपने आप कराएंगे, ठीक है। ये भी ठीक है भाई, टीचर आपको मिला हुआ है, पकड़े रहो उसे। अगला है निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभी करते हैं, अभिकथन आपके सामने दिया हुआ है, ध्वन्यात्मक वर्तनी की बात हो रही है, किसकी ध्वन्यात्मक वर्तनी, जो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया। इसके प्रयोग से सही वर्तनी लिखना सीखने की योग्यता मंद पड़ जाती है। क्या इससे मंद पड़ जाती है सही लिखने की योग्यता? अगर हमें ध्वनियों की जागरूकता होती है कि कहां पर किस ध्वनि का यूज करना है, या फिर इसमें जो तर्क दिया है कि जब बच्चे पारंपरिक वर्तनी, ठीक है, इसके स्थान पर अपनी आविष्कृत वर्तनी, यानी जो उन्होंने इन्वेंट करी है, जैसा आपने देखा होगा, जैसे मैं स्कूल के अंदर पढ़ता था तो वहां पर एक वर्ड का बड़ा यूज होने लगा। जैसे आप लोग कोलकाता की साइड जाओगे तो वहां पर जो बड़ा भाई होते हैं उसको बोलते हैं दादा, ठीक है, जैसे सौरव गांगुली को दादा बोलते हैं। तो हमारे यहाँ भी ऐसे कल्चर हो गया, जैसी हाथ मिला और दादा क्या हाल है, बढ़िया दादा, ठीक है। या फिर दादा का दूसरा मीनिंग होता है वो बदमाशी वाला दादा, ठीक है। अब यहां पर जो पारंपरिक तरीका है, जो पारंपरिक वर्तनी है यहां पर, ठीक है, पारंपरिक वर्तनी क्या होती है, और भाई क्या हाल है, और बहन ठीक है, तो यहां पर अब उसकी जगह पर उसने आविष्कृत वर्तनी बोल दी, ठीक है, ये दादा वाली वर्तनी बोल दी। हमने सोचा यार दादा क्यों बोल रहा है, हम इतने बुढ़े हो गए क्या, ये जो हमें दादा बोल रहा है। तो इसका उपयोग करते हैं, तब ये, यह सही वर्तनी लिखने की उनकी योग्यताओं को मंद नहीं करती है। तो क्या उनकी योग्यताओं को मंद करेगी? अरे हमारा शब्द भंडार बढ़ रहा है, दादा बोल दो या कुछ और भी बोल दो तो हमारे शब्द भंडार में वृद्धि नहीं हो रही, बिल्कुल शब्द भंडार में वृद्धि हो रही है, ठीक है। हमको पता लगेगा कि जो दादा होता है वो हमारे दादा या जो बदमाशी वाला दादा होता है उसके अलावा बड़े भाई को भी दादा कहते हैं, तो इसको मंद नहीं करते, बात बिल्कुल ठीक है। लेकिन जो पहला है ध्वन्यात्मक वर्तनी, अगर बच्चों को ध्वनियात ध्वनियों के बारे में सही नॉलेज हो जाएगी, कहां पर किस ध्वनि का सही यूज हो रहा है, अगर इसके प्रयोग से सही वर्तनी जो लिखनी है उसकी योग्यता मंद नहीं पड़ती है, इससे तो आपकी तेज हो जाती है, बढ़ती है। तो ये आपका अभिकथन गलत है और ये ठीक है, यानी ए गलत है परंतु आर सही है। राइट आंसर यहां पर आपका पहला सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? आप लोग ए बी ए बी के साथ जा रहे हो, पता नहीं आज किस किस के साथ जाओगे। आज एक साथ नहीं जा रहे, जो लय में एक साथ बहता था पूरा का पूरा जो है। अगला क्वेश्चन देखे सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। ये क्वेश्चन आपके एक बार ऑनलाइन शिफ्ट के अंदर आता है और इसी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन आपके 20 अगस्त को जो आपका सीटेट का एग्जाम हुआ था उसके अंदर आपको देखने को मिला था, ठीक है। अब जरा इसके ऊपर हम हम लोग बात कर लेते हैं जो आपके सामने पंद्रहवां क्वेश्चन है। अच्छा बताना पंद्रह में से अभी तक आपका कितना स्कोर हुआ है, जरा एक बार स्कोर ऐसी जनरल नॉलेज के लिए मैं पूछ लेता हूं कितना स्कोर हुआ है, ठीक है।
देखो भाई यहां पर पढ़ने के तरीके दिए हुए, ठीक है, पढ़ने के यहां पर आपको तरीके दिए हुए। अब पढ़ने के इधर आपके तरीके हैं और यहां पर जो पाठक है यानी जो पढ़ने वाला है उसको क्या करना चाहिए, बताओ कौन से तरीके में कौन से पठन का यूज करना चाहिए पाठक को, वो यहां पर आपके सामने पूछा हुआ है। इधर अनुमान लगाना दिया हुआ है, निष्कर्ष निकालना दिया हुआ है, संदर्भ से जोड़कर देखना लिखा हुआ है, गहन पठन की बात हो रही है। अभी तक किसी ने चार पठन नहीं बताए, ठीक है, दो मैं बता देता हूं, स्क्रीमिंग और स्कैनिंग। अब बताओ बाकी के दो कौन से होते हैं, ठीक है। अगर फिर भी नहीं बता पा रहे तो तुम लोग ही बेकार हो, मैं तो बहुत बढ़िया पढ़ाता हूँ, ठीक है। पाठ्य पुस्तक, अब बताओ भाई यहां पर आपके पठन के तरीके दिए हुए, अब यहां पर पाठक को क्या काम करनी चाहिए। पांच सेकंड का टाइम दे रहा हूं, जल्दी से इसके बारे में आंसर लगाइए। सामने पांचों आपके सामने लिखे हुए, किस किस के साथ आप लोग यहां पर जाओगे, ठीक है। पंद्रह में से पांच हुए, रोहित के पंद्रह में से दस हुए, ठीक है, अजय कुमार के छह हुए, प्रीति दुबे के बारह हुए, ठीक है, ठीक है भाई आपका देखते <clears throat> देखो भाई अब किसके साथ यहां पर आप लोग जाओगे। देखिए अगर हम यहां पर बात करें, एक एक करके हम लोग यहां पर बात करते हैं, I hope आप लोगों ने आंसर यहां पर लगा लिया होगा। जैसा अगर हम बात करें अनुमान की, तो अनुमान किसके साथ आप लोग यहां पर लगा रहे हो। पहले हम लोग देखते हैं एक एक करके। पहले हम बात करते हैं कि लेखक कैसे लिखते हैं, क्या है लेखक कैसे लिखते हैं, इसके आधार पर यह सुनिश्चित करना चाहिए कि लेखक क्या महसूस करते हैं। लिखने से पहले यह जरूरी है कि लेखक यहां पर क्या महसूस करते हैं, यानी कि एक तरीके के कंक्लूजन की बात हो रही है कि वो क्या महसूस करता है, इसके बारे में बात करनी चाहिए, तो ये आपका इसका ठीक हो जाएगा। अगला देखता है कि लेखक क्या काम करता है, जो अपरिचित शब्द है, जैसा आपके सामने आ रहे हैं ऐसे शब्द जिनके बारे में आप परिचित नहीं हो, पहली बार आप लोग देख रहे हो, जैसे उद्यमान आ गया, मूक वूक आपको देखने को मिल रहे हैं। अपरिचित शब्दों को समझने के लिए जो पाठ्य सामग्री है उसके हिस्सों से मदद लेनी चाहिए, जो कि ऑलरेडी मैं आपको बता रहा हूं। पाठ्य सामग्री आप लोग तो पढ़ना पढ़ोगे नहीं, मुझे से ही पढ़वाओगे, तो उसके हिस्सों से मदद ले रहे हो, जैसे यानी मैं उसके हिस्सों से मदद ले रहा हूं, तो इसके अंदर आपका क्या हो जाएगा, यानी आप लोग यहां पर जोड़कर पढ़ रहे हो, यानी जो मैं आपको संदर्भ से जोड़कर आपको दिखा रहा हूं, तो ये आपका सेकंड आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। मैं आपको जोड़कर बता रहा हूं ना कि जैसे मैंने आपको स्वर्णिम जागरूकता के बारे में बताया, स्वर्णिम विज्ञान जागरूकता के बारे में बताया, स्वर्णिम के बारे में बताया कि भाई सिंपल क्वेश्चन आ जाएगा स्वर्णिम पूछ लेगा, हार्ड क्वेश्चन आएगा तो स्वर्णिम विज्ञान जागरूकता के बारे में पूछ लेगा, ठीक है। अगली बात करते हैं जो शीर्ष कथन होता है, टॉप का जो आपका स्टेटमेंट है या जो प्रस्तावना है, इस पर ध्यान देते हुए यह अर्थ निकालना चाहिए कि सूचनाएं किस तरीके से संरचित की जाती है, ठीक है। सूचना को यहां पर संरचित करने की बात कही जा रही है, तो सूचना यहां पर किसके अंदर संरचित होगी, पाठ्य पुस्तक के अंदर आपकी सूचना यहां पर संरचित होगी, ठीक है। अगली बात करते हैं जो पाठ्य वस्तु है उसमें भाषा का किस तरीके से प्रयोग किया गया है, इस पर ध्यान केंद्रित करनी चाहिए कि भाषा का यूज किस प्रकार से यहां पर किया गया है। तो भाषा का यूज किस प्रकार से किया गया है, इस पर ध्यान केंद्रित करने की बात हो रही है, गहन पठन की बात हो रही है, यानी आपको गहनता से पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है, अर्थ समझकर पढ़ना है कि कैसी भाषा का यूज हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। और बचा क्या आपका, बचा आपका अनुमान लगाना, ठीक है। और अनुमान लगाने का क्या हो जाएगा कि पाठ्य सामग्री किसके बारे में है यह जानने के लिए संयोजन यानी कि जो मिलाना होता है आपस में, इसकी पहचान शीर्षकों और चित्रों का प्रयोग करना चाहिए। तो ये हो जाएगा आपका पहले का पांचवा हो जाएगा। तो इस प्रकार से भैया आपके मैच दी फॉलोइंग हो जाएंगे। I hope आप लोग इसको समझ गए होंगे। तो आप लोग किसके साथ आंसर के साथ जा रहे हो, ए बी बी। तो भाई देख लेना, ज्यादातर बी ने देखा है तो मैं बी को यहां पर आंसर लगा देता हूं आप लोगों के कहने पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगर ये गलत होगा तो आपकी गलती है, मैंने मैच द फॉलोइंग बिल्कुल सही बताया है। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर आ गया कि भाषा के क्रियात्मक पहलू की बात हो रही है। कौन से पहलू की बात हो रही है? क्रियात्मक पहलू की। उसको भाषा अधिगम के डैश के साथ बढ़ावा मिलता है। किसके साथ? संप्रेषणात्मक उपागम, संरचनात्मक उपागम, रचनात्मक उपागम या फिर आपके परंपरागत उपागम। बताओ किसके साथ यहां पर बढ़ावा देने की बात कही जा रही है, किसके साथ आप लोग यहां पर जाओगे, ठीक है। अच्छा, बी बी के साथ जा रहे हो, ठीक है, ठीक है भैया, आपका ज्यादातर बी के साथ गए। स्कोर कुछ बच्चे ऐसे जिनका मतलब बारह तेरह आ रहा है, ठीक है, जैसा अभिमन्यु ने यहाँ पर दिया, दो तीन उन्होंने दिया, वरना ज्यादातर के कमा रहे, कोई बात नहीं। जितने क्वेश्चन है, अगर मान लीजिए इनके अंदर आपके बीस के आसपास भी नंबर बन गए ना, तो आपकी लैंग्वेज बहुत अच्छी है, ठीक है, टेंशन मत लेना। बताओ भाई किसके साथ जा रहे हो यहाँ पर? आप लोग यहाँ पर जा रहे हो अलग अलग के साथ, संप्रेषणात्मक उपागम भी कह रहे हो, बी भी कह रहे हो। देखिए यहाँ पर बात हो रही है भाषा के क्रियात्मक पहलू से, जो इसके करने से करने वाले पहलू को दर्शाता है। भाषा कैसे सीखोगे जब तक आप लोग आपस में इंटरेक्ट नहीं करोगे, ठीक है। तो भाषा सीखी जाती है। भाषा क्या होती है? बेसिकली अपने विचारों को अभिव्यक्त करने का एक तरीका है। जब तक विचारों को एक्सप्रेस नहीं करोगे, जब तक विचारों को ग्रहण नहीं करोगे, ठीक है, यानी क्रियात्मक रूप से आप लोग एक्टिव नहीं होगे, क्या आप भाषा को सीख पाओगे? नहीं सीख पाओगे। तो भाषा के लिए क्या जरूरी है? कम्युनिकेट करना, ठीक है। तो कौन सा उपागम, कौन सी अप्रोच हो जाएगी? संप्रेषणात्मक, यानी कि जो आपकी कम्युनिकेटिव अप्रोच होती है, ठीक है, जहां पर कम्युनिकेट करके भाषा को सीखा और सिखाया जाता है, ठीक है। संरचनात्मक उपागम नहीं होगा क्योंकि यहां पर आपके व्याकरण पढ़ाने की बात नहीं हो रही, भाषा को एक क्रियात्मक पहलू की बात हो रही है कि कम्युनिकेट करो, संरचनाओं के ऊपर ध्यान न दो। रचनात्मक उपागम की बात होगी जब क्रियात्मक पहलू में बच्चा यहाँ पर कोई नई चीज ऐड करता, कुछ और नई तरीके से सीखता, तो ये भी नहीं होगा, और परंपरागत उपागम तो होगा नहीं। आंसर फर्स्ट यहां पर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भाषा शिक्षण के लिए एक वास्तविक और व्यवहारिक स्थिति का उपयोग करते हुए सरलतापूर्वक भाषा से परिचित होने में शिक्षार्थियों की मदद करने वाली जो पद्धति होती है वो क्या कहलाती है? क्या ये आपकी संरचनात्मक उपागम है, स्थिति परक भाषा शिक्षण पद्धति है, सर्वभाषिक पद्धति है, या फिर आपकी द्विभाषा पद्धति है? बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो? जल्दी जल्दी बताइए अपने आंसर के बारे में, ठीक है, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक ठीक है भाई, अलग अलग आंसर आप लोग दे रहे हो, ठीक है। सर मॉक टेस्ट ओपन नहीं हो रहा है भाई, मॉक टेस्ट तो हमने वो दो दो फ्री कर दिए थे, देखिए एक बार मॉक टेस्ट ओपन नहीं हो रहा, एक दो बच्चे कह रहे हैं जो फ्री वाला है, अभी चेक करवा रहे हैं भाई आपका, ठीक है, वो अभी देखते हैं, वरना तो कल ही करा दिए थे मैंने जो फ्री वाले मॉक टेस्ट है, अभी मैं चेक करवा रहा हूँ, ठीक है। देखो अगर हम बात करें द्विभाषा पद्धति की, जब जहां पर बच्चा यहाँ पर अपना दो भाषा सीखता है, यानी बहुभाषावाद की बात होती है, जहां पर बच्चा यहाँ पर दो भाषा सीख रहा है, अनेक भाषा सीख रहा है, तो यहाँ पर ऐसी अनेक भाषाओं के सीखने की तो बात नहीं हो रही। दूसरा सर्वभाषिक पद्धति, सर्वभाषिक पद्धति यानी कि ऑडियो लिंगुअल जो आपकी मेथड होता है, जिसको आपकी आर्मी विधि के नाम से भी जाना जाता है, मैंने आपको बताया था, जो आपके एग्जाम में भी पूछा गया है कि कौन सी, सी पद्धति या कौन से मेथड को आपके आर्मी विधि कहा जाता है। आर्मी विधि क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो आपका है भाई मॉक टेस्ट तो ओपन हो रहे हैं, अभी सौरभ ने चेक करके बताया, एक बार आप सही से चेक करिए क्योंकि फ्री वाले मॉक टेस्ट ओपन है, ठीक है, आप चेक करिए। तो आर्मी विधि क्यों कहा, कहा जाता है? क्योंकि जो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, उस दौरान आ, जो वहां पर अलग अलग देशों के सैनिक लड़ रहे थे, तो उनको यहाँ पर दूसरी भाषा सीखनी थी, क्योंकि दूसरी भाषा को ना जानने में उन्हें बड़ी, बड़ी दिक्कत आ रही थी, ठीक है, कि मान लीजिए कोई बात कहनी है, समझानी है, पता चला यहाँ पर संधि करनी है, पता चला उन्हें ठोक दिया, ठीक है, अरे ये तो संधि के लिए आए थे, हमें क्या पता, हमें इनकी भाषा ही नहीं पता। तो यहाँ पर दूसरी भाषा को सिखाने के लिए जब कम्युनिकेशन पर, श्रवण पर ज्यादा जोर दिया जाता था, ठीक है, श्रवण यानी कि सुनने पर जोर दिया जाता था कि किसी भाषा को सुनो और बोलो, क्या काम करना है श्रवण भाषिक पद्धति में, सुनो और बोलो, ठीक है, ये इसके ऊपर फोकस किया जाता था, किया जाता था। सीटेट ने सिंपल यही क्वेश्चन पूछ लिया कि सर्वे भाषा शिक्षण में सबसे महत्वपूर्ण पहलू क्या होता है, तो सबसे महत्वपूर्ण पहलू के अंदर ऑप्शन के अंदर दिया होता है श्रवण, सुनो और बोलो। अब यहां पर इतना टाइम थोड़ी था सैनिकों के पास विश्व युद्ध के दौरान कि उसको ग्रामर के रूल भी देखेंगे और उसके बाद समझेंगे, ठीक है, तो इसलिए इसको आर्मी विधि भी कहा जाता है। बट ऐसा तो क्वेश्चन है नहीं, इसने तो भाषा शिक्षण के वास्तविक और व्यवहारिक स्थिति का प्रयोग करते हुए परिचित होने की बात यहां पर कही जा रही है। तो स्थिति परक भाषा शिक्षण की पद्धति की बात आ जाएगी, जो स्थिति के अकॉर्डिंग, सिचुएशन के अकॉर्डिंग जिस प्रकार की पद्धति का यूज हो रहा हो तो उसकी यहां पर बात हो रही है। तो आंसर आपका यहां पर सेकंड से हो जाएगा, कोई संरचनात्मक उपागम की बात नहीं हो रही, क्योंकि वास्तविक और व्यवहारिक स्थिति में उपयोग करना है। आपने देखा है कुछ समय ऐसा आता है वास्तविक जीवन के अंदर हम लोग अपनी अनौपचारिक भाषा का भी यूज करते हैं, तो वहां पर संरचनात्मक उपागम तो नहीं आएगा कि हमें व्याकरण के नियम ही समझाने, हम अपने घर के अंदर बहुत सारी ऐसी भाषा बोल जाते हैं, कोई ऐसे शब्द होते हैं जिनको सिर्फ हमारे घर वाले या हमारे आसपास के जो पड़ोस के अंदर लोग रहते हैं वही समझते हैं आपके, ठीक है, और यहाँ पर नहीं समझ पाता। तो आंसर इसमें स्थिति परक भाषा शिक्षण पद्धति यानी कि सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ये रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, अर्थ क्रियात्मकता यानी प्रैग्मेटिक्स की बात हो रही है, ये किसकी ओर संकेत करता है वो आपको बताना है, ठीक है। पहला आपके सामने दिया हुआ है कि भाषा के सामाजिक नियम की, विद्यालय भाषा की नीति की बात हो रही है, विद्यालय की अनुदेशन की इंस्ट्रक्शन की भाषा हो रही है, या फिर शैक्षणिक भाषा की बात हो रही है। बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जाओगे, ठीक है। क्वेश्चन नहीं दिख रहा है मॉक टेस्ट में, देखो क्वेश्चन नहीं दिख रहा है क्या, दो तीन बच्चे लगातार कर रहे हैं मैसेज, अभी दिखवा रहा हूँ भाई मैं, ठीक है। ऐसा है नहीं वैसे सभी बच्चे उसको लगा रहे हैं जिन्होंने पेड कोर्स भी लिया है और जिन्होंने फ्री वाला भी लिया है। एक बार मैं चेक करवा रहा हूँ सौरभ से, ठीक है। देखो यहाँ पर बात हो रही है अर्थ क्रियात्मकता की यानी प्रैग्मेटिक्स की बात हो रही है। देखो एक आपके एग्जाम में आती है सामाजिक बोली या सामाजिक भाषा, आप लोग इसको कह सकते हो, सामाजिक भाषा लिख लीजिए वो ज्यादा सही रहेगा, ठीक है, क्योंकि समाज के अंदर जो भाषा बोली जाती है बेसिकली उसको बोली यानी कि डायलेक्ट बोला जाता है, ठीक है। ये भी आपके आ, काफी एग्जाम में आती है, बट मैं आसान चीजें नहीं करा रहा कि सामाजिक भाषा क्या होती है, बोली क्या होती है। आ रहे हैं देखो यार, आ रहे दिखाइयो, देखो भाई ये आ रहे हैं जो आपके फ्री वाले, ये सौरभ ने भी खोले अपने मोबाइल के अंदर, तो आप एक बार अपना चेक कर लीजिए, वो आपको मिल जाएंगे, ले पकड़, ठीक है। अब यहाँ पर सामाजिक भाषा की बात कर रहा था, जैसा आपने देखा होगा हर समाज के अंदर, हर क्षेत्र के अंदर आपकी जो भाषा अलग प्रकार से बोली जाती है, ठीक है। जो आपकी एक सीटेट के एग्जाम में एक वर्ड आता है यादृच्छिक करके, कि जो भाषा होती है, भाषा होती है क्या वो यादृच्छिक होती है? अब भाषा को यादृच्छिक बोला है, यादृच्छिक का मतलब होता है कि भाषा स्वतंत्र होती है। क्या होती है? भाषा जो होती है स्वतंत्र होती है, बिल्कुल ठीक बात है, भाषा स्वतंत्र होती है, हर कोई बोल सकता है और कहीं पर भी बोल सकता है। तो भाषा को इसी बेस पर क्या माना गया है? परिवर्तनशील माना गया है, क्योंकि भाषा के अंदर चेंज होते रहते हैं। क्या होते रहते हैं? भाषा के अंदर चेंज होते रहते हैं। तो जो सामाजिक भाषा है, जैसे मान लीजिए अगर आप लोग दिल्ली के अंदर जाओगे तो वहां पर अलग भाषा देखने को मिलेगी, अगर आप लोग बागपत साइड जाओगे तो वहां पर अलग भाषा देखने को मिलेगी, ठीक है। इधर जाओगे गौतम बुद्ध नगर, नोएडा, ग्रेटर नोएडा में जाओगे, वहां पर अलग भाषा देखने को मिलेगी। तो यहां पर जो सामाजिक भाषा की बात हो रही है, ठीक है, जो उनकी बोलियां बोली जाती है, यानी जो भाषा के जो सामाजिक नियम है, ये अर्थ क्रियात्मकता इसी की ओर संकेत देती है। अब ये इसकी ओर संकेत कैसे देती है, देखिए एक बार ये भी सीटेट के एग्जाम में क्वेश्चन आया था। यहां पर जो भाषा का यूज हो रहा है वो संदर्भ के अकॉर्डिंग होता है। किसके अकॉर्डिंग होता है? जो भी भाषा का यूज होता है यानी वो संदर्भ के अकॉर्डिंग होता है। अगर उसका अर्थ निकला जा रहा है तो उनके संदर्भ के अकॉर्डिंग, उनकी सामाजिक भाषा के अकॉर्डिंग होगा। आपने देखा होगा, मान लीजिए बागपत की बात करें तो मैं कई बार कहता हूं बागपत के अंदर क्या बोल देते हैं, इंगे उंगे बोल देते हैं। अब मतलब निकाल लो इसका, ढूंढ लो क्या मतलब होगा, इंगे उंगे यानी कि इधर उधर, लेकिन दूसरे को क्या पता इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से वहां के संदर्भ के अकॉर्डिंग अगर भाषा का यूज हो रहा है तो ये आपकी अर्थ क्रियात्मक यानी प्रैग्मेटिक्स होती है, जो भाषा के सामाजिक नियमों की ओर यानी कि भाषा की जो सामाजिक भाषा यानी जो सामाजिक बोली है उसकी ओर संकेत करती है। राइट आंसर आपका पहला यहां पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। अच्छा पता हूं बागपत के अंदर पापा को पापा नहीं बोलते, चाचा बोलते, चाचा बोलते हैं। चाचा भी मैं ऐसे थोड़ा वैसे बोल गया औपचारिक रूप से, चाचा बोलते हैं, चाचा <laughs> ठीक है। तो ये ऐसे यार अगर हम संदर्भ के अकॉर्डिंग भाषा को सीख रहे हैं, अब इसे बागपत या पश्चिमी यूपी का तो समझ जाएगा, ठीक है, कि यार अगर ये चाचा बोल रहा है तो वाकई में भी चाचा हो सकता है या अपने पापा भी हो सकता है। अगर दिल्ली का होगा, किसी दूसरे प्रदेश का बच्चा होगा, मान लीजिए बिहार का होगा, राजस्थान का होगा, वो नहीं समझेगा, ठीक है। वो सोचेगा हम इसके पापा का छोटा भाई होगा, उन्हें क्या पता हमारे यहाँ पापा को भी चाचा बोल देते हैं, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, इसके ऊपर नजर डालते हैं। इसलिए मैंने कहा ना कि भाषा आपकी कैसी होती है, चेंजेबल होती है, परिवर्तनशील होती है, समय के बाद बदलती जाती है, दूरी के अकॉर्डिंग भी बदलती जाती है। हर दस किलोमीटर के बाद आपको पंद्रह किलोमीटर बाद भाषा बदली हुई मिलेगी, ठीक है। एक अध्यापक अपनी कक्षा इस प्रकार से आयोजित करती है कि जो विद्यार्थी है वो लेखन संबंधी कक्षा में मुख्य बिंदु लिख सके, ठीक है, उनकी रूपरेखा यानी कि उसकी आउटलाइन तैयार कर सके, ठीक है, पहला प्रारूप लिख सके, ठीक है, और उसमें सुधार भी कर सके। तो मैंने आपको लेखन के दो उपागम बताए, उत्पादक उपागम और जो आपका प्रक्रिया उपागम है, जहां पर लेखन को किस प्रकार से लिखा जाता है। तो ये बात करता है लेखन का प्रक्रिया उपागम। तो लेखन प्रक्रिया उपागम में मैंने शुरुआत में आपसे क्वेश्चन पूछा था पहला स्टेप क्या है, तो आपने ज्यादातर ने बताया कि सर ब्रेन स्टॉर्मिंग होता है, बिल्कुल ठीक बात होता है। उसी के अंदर मुख्य बिंदु लिखते हैं, आउटलाइन तैयार करते हैं, पहला प्रारूप लिखते हैं, उसमें सुधार करते हैं।
और अंततः अंतिम प्रारूप तैयार कर सके, तो यहां पर अध्यापक किस युक्ति का यूज कर रहा है? तो क्या प्रक्रिया आधारित उपागम है या फिर आपका लेखन ओ, प्रक्रिया आधारित उपागम है या फिर लेखन का प्रक्रिया उपागम है या लेखन का उत्पाद आधारित उपागम है या फिर उद्देश्य के लिए लेखन है? बताओ आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है। आप लोगों ने बताया यहां पर भैया आपका स्किनिंग, ठीक है, स्किनिंग या स्कैनिंग, ठीक है, स्कैनिंग पड़ा है इस, अच्छा स्किनिंग, स्किमिंग की जगह स्किनिंग लिख दिया, ठीक है, गया ऊपर कमेंट आपका। प्रमोद कोशिश कर रहा था बताने की लेकिन नहीं बता रहा है। बताओ यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो, अलग अलग जा रहे हो। देखो इसको कहा था लेखन का प्रक्रिया उपागम, गदो अभी तो बताया उत्पादक उपागम और लेखन का प्रक्रिया उपागम, जिसमें आपने खुद बताया ब्रेन स्टॉर्मिंग, तो आंसर आपका सेकंड यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। प्रक्रिया आधारित उपागम नहीं है, ये आपका लेखन है, जहां पर लेखन संबंधित काम यहाँ पर सभी हो रहे हैं, तो राइट आंसर आपका सेकंड सही हो जाएगा, ठीक है। कुछ लोग इसमें भी फंस जाते हैं इतना सब बताने के बावजूद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला आपके सामने दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा विद्यार्थी को लिखना सिखाने का विशिष्ट शिक्षण शास्त्रीय क्रम है, यानी कौन सी ऐसा पेडागोजिकल आपका सीक्वेंस है जहां पर हमें बच्चों को लिखना सिखाना है, ठीक है। देखिए मैं आपको कहता हूं कि बच्चा जो सबसे पहले लिखना सीखता है तो उसका जो फर्स्ट स्टेप होता है, आपने देखा होगा आपके सीटेट के एग्जाम में आता है किर्रम काटे, ठीक है, आपने सुना है किर्रम काटे, जिसको कहा जाता है आपका स्क्रिबलिंग कहा जाता है, जिसको क्या कहा जाता है, जिसको आपका कहा जाता है स्क्रिबलिंग कहा जाता है। आपने देखा होगा जो छोटा बच्चा आपके घर के अंदर रहता है, हमारे घर के अंदर रहता है, पेन ले लिया या कुछ भी ले लिया और उसको दीवार पे यूं चलाता जाता है, ठीक है, यूं चलाता जाता है पूरे टाइम दीवार पे, घर वालों से पिटता भी है, डांट भी खाता है, हम नहीं मारते भाई उसको, ठीक है, अपने बच्चों को I hope आप भी नहीं मारते होंगे, हमारा पूरा पेंट खराब कर रखा है, क्योंकि ये बच्चे का जो लेखन का पहला स्टेप होता है स्क्रिबलिंग, जो ऐसे किर्रम काटे बनाता है, ये अभी सौरभ बैठा है इसकी कमर पे बनाते रहते तेजी और किट्टो आके, तो किर्रम काटे पहला तरीका होता है। उसी प्रकार लिखना सीखने का कौन सा पेडागोजिकल अप्रोच होगा वो आपको बताना है। तो यहां पर आपके सामने तीन मेथड दिए हुए कि सीधी रेखाएं और गोले द्वारा अक्षर लिखना सिखाना, विद्यार्थियों से विशिष्ट प्रकार की अनेक आकृतियां बनवाना, या विद्यार्थियों से ऊंचे स्वर में अक्षर बुलवाकर अनेक बार लिखवाना। बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है सर। एक आपके नाम से एक चैनल पर लाइव चल रहा है, वह पंद्रह मिनट से लाइव था, अब सही जगह आ गया। भाई ऐसे बहुत से फ्रॉड लोग हैं जो मेरी फोटो का यूज करके, मेरी वीडियो का यूज कर, करके अपने अपने चैनल पर डालते रहते हैं। कुछ बच्चों से पैसे भी ले लेते हैं मेरे नाम पर, ठीक है, बच्चा उनको दे देता है, क्योंकि जैसे अब ये बच्चा है कि सर अब मैं सही चैनल पर आया हूँ, अब इनको क्या पता दूसरे जो फ्रॉड लोग बैठे गलत मेरा यूज कर रहे हैं फोटो का नाम का, तो उनको पैसे दे देता है, उनको लगता है बच्चे ने सचिन सर को दे दिया, ठीक है। तो ऐसों के खिलाफ हम लोग कार्रवाई करते भी रहते हैं, बहुत से लोग पकड़ में आ जाते हैं, बहुत से लोग पकड़ में नहीं आते, ठीक है। तो बस इनका क्या ही करें ऐसे लोगों का। बताइए भाई सही आंसर बताइए, किसके साथ जा रहे हो। देखिए सबसे पहले अगर मैं बात करूं, ये किर्रम कांटे में हटा देता हूं <laughs> ये मेरे किर्रम कांटे थे। देखिए सबसे पहले क्या काम करना है आपको, सबसे पहले बच्चों से आपको आकृतियां बनवानी है, ठीक है। आप बच्चों से शेप बनवाइए, जो सबसे पहला आपको काम करना है। क्या काम करना है आपको, शेप बनवानी है। आप लोग यहां पर भी अलग अलग आंसर के साथ जा रहे हो। जब बच्चा कुछ भी शेप बनाएगा कि बेटा देखो ये रोटी है, रोटी की शेप बना दो, बना देगा बच्चा। बेटा इसकी समोसे की शेप बनाना, बच्चा उल्टी सीधे ऐसे समोसे की शेप बना देगा, ठीक है। बच्चों से आप कुछ भी कहोगे लेकिन बच्चों को पहले शेप बनवाना सिखाइए, बच्चा पहले आकृति बना लेता है, ठीक है। आकृति बनाने के बाद फिर बच्चों से आपको सीधी रेखाओं और गोले द्वारा अक्षर लिखवाना है। ऐसे सीधी रेखाएं बनी होती है ना, आपने कॉपी किताबें देखी हुई है ना, ऐसी सीधी रेखाएं, तो यहाँ पर बच्चे से आप लोग ऐसी सीधी रेखाओं के द्वारा इनसे बच्चे की प्रैक्टिस अच्छी हो जाती है। ये सीधी रेखाओं से ये बनवा दिया ए, फिर आप आपको उसको बनवाना है ऐसे बी लिखवाना है, ठीक है। या फिर आप लोग इसको करवा सकते हो आ करवा सकते हो, ठीक है, या इस प्रकार से बड़ा आ उसको करवा सकते हो। तो यहाँ पर दूसरा जो स्टेप हो जाएगा, दूसरा स्टेप मैंने आपको बता दिया कि सीधी आ, सीधी रेखाओं और गोले द्वारा अक्षर लिखवाना, जो कि मैंने आपके सामने दिखा दिए। और लास्ट में विद्यार्थियों से ऊंचे स्वर में अक्षर बुलवाकर अनेक बार लिखवाना कि बेटा तेज तेज बोलो और लिखो। आपने देखा होगा, अगर मैं बात करूं खासकर प्राइमरी बच्चों की बात करूं, अपर प्राइमरी की नहीं कर रहा, हालांकि वो बच्चे भी करते हैं बहुत से। प्राइमरी क्लास के बच्चे तेज तेज बोलते हैं और साथ के साथ लिखते हैं। बहुत से टीचर इस बात को दबा देते हैं, आपको दबाना नहीं है। अगर बच्चा इतने एक्टिव है कि तेज तेज बोल रहा है, लिख भी रहा है, तो आपको उसको अप्रिशिएट करना है, उसको इंकरेज करना है, बढ़ावा देना है, ठीक है। तो आपका पहला क्या हो जाएगा, आकृतियां बनवाना, यानी कि सेकंड, सेकंड का है आपका, दोनों के अंदर आपका सेकंड है। उसके अलावा आपका फिर था सीधी रेखा पहला, तो पहला थर्ड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो, पता नहीं किसके साथ जा रहे हो, कमेंट आपके बनते। अब देखता हूं आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो, ठीक है। हाँ ठीक है भाई, चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। अगला क्या दिया हुआ है इसके ऊपर नजर डालते हैं। अगला देखिए आपके सामने दिया हुआ है, यहां से कई क्वेश्चन आपके क्लियर होंगे। आपके सामने दिया हुआ है ग्राह्य शब्द भंडार, वे शब्द है जिन्हें, अब ग्राह्य शब्द भंडार के साथ में आपने देखा होगा कि सक्रिय शब्द संपदा, सक्रिय शब्द संपदा ये देखा है ना आपने, खूब आपके सीटेट के एग्जाम में पूछा जाता है सक्रिय शब्द संपदा। और एक देखने को मिलता है आपके सामने निष्क्रिय शब्द संपदा। क्या देखने को मिलता है? एक देखने को मिलता है निष्क्रिय शब्द संपदा देखने को मिलता है। क्या क्या होते हैं जरा रिवाइज कर लो, तब तक मैं क्वेश्चन बता देता हूं। यहां पर क्वेश्चन दिया है ग्राह्य शब्द भंडार, वे शब्द है, कौन सा शब्द भंडार है जब कोई सुनता, सुनती, सुनाता या देखता देखती है तब हम उसकी पहचान कर पाते हैं। देखिए ग्राह्य शब्द भंडार, ठीक है, यहां पर उन शब्दों की बात हो रही है जिनको हम लोग ग्रहण करते हैं, जिनको हम लोग पहचान जाते हैं, जिनको हम लोग सीख जाते हैं, तो वो आपके ग्राह्य शब्द भंडार आपके सामने होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपके सामने लिखा, एक मैंने आपके सामने शब्द लिखा, तो एक ऐसा शब्द हो गया आपके सामने, ग्राह्य शब्द हो गया आपके सामने, ठीक है। एक और मैं आपके सामने लिख देता हूं, ठीक है, एक और मैं आपके सामने लिख देता हूं, तो एक ऐसा शब्द हो गया ग्राह्य शब्द संपदा, इसके बारे में आप लोग जानते हो। जैसे मैं एक और शब्द लिख देता हूं यहां पर आपके सामने, इसको भी आप लोग जानते हो, और आप लोगों के लिए जैसे मैं कुछ लिख देता हूं आपके सामने, ये इसको भी आप लोग जानते हो, ठीक है, एग्जाम्पल दे रहा हूं। तो ये सभी क्या है, ये हमारा शब्द भंडार है। कैसा है? ये हमारा शब्द भंडार है, जो हमारे पास शब्दों का भंडार होता है। और जो ये आपकी लैंग्वेज Pedagogy पूछी जाती है ना, इसके अंदर आपको इन्हीं शब्दों के भंडार को बढ़ाना है, ठीक है, तभी आपको इसके अंदर आपको दिक्कत बिल्कुल नहीं आएगी। और ग्राह्य शब्द भंडार जिनको आप लोग जानते हो, पहचानते हो, पहचान करते हो, रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल करते हो, वे आपके ग्राह्य शब्द भंडार होते हैं, ठीक है, ये बात आप लोग समझ गए।
अब देखिए आपके सामने शब्द संपदा की बात आ रही है, तो शब्द संपदा के अंदर एक होती है आपकी सक्रिय शब्द संपदा, एक होती है आपके सामने निष्क्रिय शब्द संपदा। सक्रिय शब्द संपदा वो होती है कि ऐसे शब्द जिनको आप लोग ग्रहण भी करते हो और जिनको आप लोग व्यक्त भी कर पाते हो, ठीक है। ऐसे शब्द जिनको आप लोग ग्रहण भी कर सकते हो और जिनको आप लोग यहाँ पर व्यक्त भी करते हो, ठीक है, सुनते भी हो, समझते भी हो और उसको व्यक्त भी करते हो। तो जैसा आपने एक ग्रहण को यहाँ पर सुना, समझा और उसको व्यक्त कर दिया, सर हमें गधे नहीं है, हमें गधे गधे मत बोला करो, मैंने कहा चलो ठीक है भाई आपका, तो सक्रिय शब्द संपदा आपके सामने हो गया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ऐसे शब्द जिनको आप समझते हो, ग्रहण करते हो, लेकिन उनको आप लोग अभिव्यक्त नहीं कर पाते, उनको आप लोग एक्सप्रेस यानी कि अव्यक्त नहीं कर पाते, तो आपके निष्क्रिय शब्द संपदा है। यानी शब्दों का भंडार तो आपके पास है, लेकिन क्या फायदा है ऐसे शब्दों का भंडार का जब आप उसको एक्सप्रेस नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये दो टर्म आपके सीटेट के एग्जाम में बहुत पूछी जाती है। लेकिन अगर ग्राह्य शब्द संपदा की बात होगी तो ये आपके वे शब्द होते हैं जिनको आप लोग पहचान जाते हो, समझ जाते हो, जैसे मैंने अभी आपके सामने बताया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, ये थोड़ा नीचे कर देता हूं, ऊंचाई पर हो जाएगा, एक सेकंड भाई। अब ये जो आपकी क्लास चलती है ना डेली डेली और मैराथन बड़ी बड़ी चलती है, तो गर्दन मेरी बहुत, आप लोग देखते हो ऐसे ऊंची रहती है, तो मेरी गर्दन में बहुत दर्द रहता है इस टाइम पर, ठीक है। लेकिन मैराथन के बाद फिर मैं आराम करूंगा, फिर ये भगवान ने चाहे तो इतना ठीक हो जाएगा, ठीक है। क्लास फिफ्थ में भाषा शिक्षण करते समय श्री लाल पाठ्य सामग्री को बच्चों की पृष्ठभूमि, उनके रीति रिवाज और परंपराओं से संबंध करते हैं। तो श्री लाल भाषा के किस सिद्धांत का प्रयोग कर रहे हैं? क्या यहां पर सटीकता का सिद्धांत का यूज कर रहे हैं, समूहीकरण का यानी कि ग्रुपिंग का यूज कर रहे हैं, अभ्यास यानी कि प्रैक्टिस कर रहे हैं, या जीवन से जुड़ाव के सिद्धांत का यूज कर रहे हैं? बताओ यहां पर जो आपके श्री लाल है किस सिद्धांत का यहां पर यूज कर रहे हैं वो आपको बताना है, ठीक है। हाँ, फ्री वाला मॉक टेस्ट एप्लीकेशन के अंदर मिलेगा, क्योंकि जो बच्चों ने पेड कोर्स लिया उनको वहां पर मल्टीपल मॉक टेस्ट, नोट्स वगैरह सब रहता है क्लास के साथ, ठीक है। बट मैंने आप लोगों को भी नए साल पर ये देने का वादा करा था, तो वो एप्लीकेशन के अंदर ही आपका, ठीक है। बताइए भाई किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो, अलग अलग आंसर यहाँ पर आप लोग दे रहे हो। हाँ देखिए सटीकता का सिद्धांत, क्या यहाँ पर जो श्रीलाल है सटीकता की बात कर रहे हैं? वो कह रहे हैं कि पाठ्य सामग्री जो बच्चे की पृष्ठभूमि, रीति रिवाज और उनके परंपराओं से संबंधित होनी चाहिए। सटीकता तो तब होती जो बात किताब में लिखी हुई है सेम उसी बात को बच्चा यहाँ पर यूज करे, तो सटीकता की बात नहीं हो रही। ग्रुपिंग की बात नहीं हो रही, हो रही कि आपस में इंटरेक्ट करके हो रहे हैं, बच्चे आपस में सीख रहे हैं, उसकी भी बात नहीं हो रही। प्रैक्टिस तो तब करेंगे ना जब उनको चीजें यहाँ पर समझ में आ जाएगी। ये जीवन से जुड़ाव की बात कर रहे हैं, क्योंकि उनके बच्चों की पृष्ठभूमि से उनके वास्तविक जीवन से जुड़ने की बात हुई है, तो जीवन से जुड़ाव के सिद्धांत की बात हो रही है। राइट आंसर यहाँ पर आपका फोर्थ सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट की ओर। अगला आपके सामने ये रहा।
<coughs> अगला आपके सामने दिया हुआ है ट्रांस लैंग्वेज। आसान क्वेश्चन नहीं कहूंगा, मीडियम लेवल तक का कहूंगा, क्योंकि सिर्फ इसको लिखने का मकसद ये है, हार्ड वाले क्वेश्चन के अंदर ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। एक आपने सुना होगा जैसे डिकोडिंग आपके सामने गया है, ठीक है, आपने देखा होगा कोड से संबंधित क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, जो आपका कोड मिक्सचर आता है, आता है, कोड स्विचिंग आता है, तो ये क्वेश्चन बहुत आता है कोड मिक्सचर और कोड स्विचिंग के बारे में। ये मैं सब मैराथन के अंदर आपको कराऊंगा, सिर्फ वो कंटेंट आपको करा दूं जिनके अंदर थोड़ी आपको दिक्कत होती है, ताकि तीन चार दिन आप इनकी प्रैक्टिस कर लो और मैराथन में फिर सभी को निपटा दो, ठीक है। तो भाई मैराथन सात जनवरी को पहले होगी सीडीपी की, तो उसके अंदर आप लोग भारी संख्या में आना, ठीक है, और उसके अंदर आप लोग पार्टिसिपेट करना ताकि मेरा कॉन्फिडेंस बढ़े। ये काम कर देना, अपने दोस्त यारों के पास फैला देना, बैठा देना जबरदस्ती अगर ना भी बैठे तो। <laughs> ट्रांस लैंग्वेज से क्या से है? ट्रांस लैंग्वेज कई भाषाओं के प्रयोग की जगह एक भाषा के यूज की बात करता है, या फिर भाषा को एक प्रक्रिया के रूप में देखने की बात करता है, ना कि उसको उत्पाद के रूप में, यानी कि प्रोसेस के रूप में बात करता है, ना कि प्रोडक्ट के रूप में। वर्तमान समय के साहित्य में बहुभाषावाद के लिए नई पदावली है, या फिर अनुवाद की विस्तृत परंपरा के केंद्र में भाषा को रखने की बात करता है। बताइए ट्रांस लैंग्वेज किसके साथ जाता है? इसके साथ तो आप लोग ज्यादातर ठीक जा रहे हो, ठीक है। ये बात करता है भाषा को एक प्रक्रिया के रूप में देखने की बात करता है, क्योंकि ट्रांस लैंग्वेज में क्या होता है, जब एक भाषा से दूसरी भाषा में जाता है, यानी दूसरी भाषा में शिफ्ट करता है ट्रांस लैंग्वेज आपका, ठीक है, तो दूसरी भाषा में तो तभी शिफ्ट करेगा जब उस भाषा को सीखेगा। एक सीखेगा कैसे? एक प्रोसेस के थ्रू सीखेगा, यानी प्रक्रिया के थ्रू सीखेगा। तो भाषा को एक प्रक्रिया के रूप में देखा जाता है ट्रांस लैंग्वेज के अंदर, ना कि उसको उत्पाद के रूप में। आंसर आपका सेकंड सही हो जाएगा। बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट आपको दिया हुआ है कि भाषा शिक्षण के संदर्भ में प्रामाणिकता की जो अवधारणा है, देखो एक और अवधारणा आपके सामने आ गई प्रामाणिकता की, जैसे आपकी तल्लीनता की आई, बोधगम्य निवेश की आई, चुनौतीपूर्ण कार्य में डटे रहने की प्रवृत्ति की आपके सामने आई, उसी प्रकार से एक और अवधारणा है आपके सामने प्रामाणिकता की है, ठीक है। ये किससे संबंधित होती है? वास्तविक संप्रेषणात्मक उद्देश्य के लिए प्रदत्त कार्य, यानी जो आपके असाइनमेंट रहते हैं उनके लिए, दो भाषाओं में शब्द सूची की, बोली और लिखी गई सामग्री की, या फिर आरंभिक साक्षरता की। बताइए प्रामाणिकता की अवधारणा किससे संबंधित है, किसके साथ आप लोग यहां पर जाओगे, ठीक है। देखिए अलग अलग के साथ अभी भी आप लोग जा रहे हो, थोड़ा आपके कमेंट भी पीछे चलते हैं, मैं इस चीज को देखता हूं। देखिए प्रामाणिकता का क्या मतलब है? भाषा शिक्षण, मैं आपको क्या काम कर रहा हूं, मैं आपको भाषा का शिक्षण ही तो दे रहा हूं, हिंदी की जो आपको Pedagogy करा रहा हूं तो भाषा का शिक्षण दे रहा हूं। इसके बारे में अगर प्रामाणिकता की बात आ गई, ऑथेंटिसिटी की बात आ गई, मैं आपको आज वो कंटेंट करा रहा हूं जो आपका डिफिकल्ट माना जाता है, जो एग्जाम में आता है, उसके बाद मैराथन में आपको कराऊंगा। तो मैं आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपके पीवाईक्यू के अकॉर्डिंग एक्यूरेट ऑथेंटिक आपको चीजें करा रहा हूं। अगर मैं आपको ऑथेंटिक चीज नहीं कराऊंगा, पेपर से अलग हटके, सिलेबस से अलग हटके कराऊंगा, तो आप लोग फेल हो जाओगे। तो क्या वो प्रमाणिक माना जाएगा? वो आपका अप्रमाणिक माना जाएगा, ठीक है, ऑथेंटिक नहीं माना जाएगा। तो जो मैं यहां पर कंटेंट दे रहा हूं वो आपका प्रमाणिक है, और उस कंटेंट को अगर आप सीख रहे हो, साथ में प्रैक्टिस करो पीवाईक्यू की, तो आप उसको प्रमाणिक रूप से ग्रहण भी कर रहे हो।
तो भाषा शिक्षण में जो यहाँ पर प्रामाणिकता के कंसेप्ट की बात हो रही है, तो यहाँ पर प्रामाणिकता के कंटेंट में जो बात हो रही है, बोली और लिखी गई सामग्री के बारे में बात हो रही है। राइट आंसर यहाँ पर आपका थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? थर्ड आपके सामने राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सर बहुत गलत हो रहे हैं, मैंने पहले ही कहा था <laughs> आज आपके बहुत गलत होंगे, कोई बात नहीं। अगर आपका 20 प्लस भी स्कोर है तो समझ लेना ठीक ठाक है आपका। ये जो पांच छह नंबर के थोड़े डिफिकल्ट से क्वेश्चन आते हैं ना, ये उन्हीं की चर्चा है सारी कुछ, वरना दस नंबर के क्वेश्चन तो ऐसे आएंगे जो मैराथन से आप उठा लेना वहां से, ठीक है। चलो भाई टेंशन मत लेना, गलत हो रहे होने देना, अभी आपके एग्जाम में टाइम है और मैं तो हुई, मैं कहा जा रहा हूँ, मैं तब तक नहीं आपको छोड़ूंगा जब तक आप लोग ये नहीं कहोगे कि सर अब हमारे अंदर पूरा कॉन्फिडेंस आ गया है, ठीक है। तो टेंशन मत लो, गलत होने दो, कोई बात नहीं, एग्जाम में मत करना पर गलत। अब देखो ये क्वेश्चन मैंने यहाँ पर इसलिए लिया है, इस क्वेश्चन का कोई मतलब नहीं है ना Pedagogy के अंदर कोई मतलब है। ऐसे एक दो क्वेश्चन पूछे गए थे जब पेपर आपका ऑनलाइन पूछा गया था। अब यहाँ पर पूछ लिया कि साहित्य में अर्थ के कितने प्रकार होते हैं। अब यार ऐसा फैक्चुअल क्वेश्चन का मतलब आपके Pedagogy में तो मतलब नहीं बनता। Pedagogy में तो हमें शिक्षण की बात करी जाती है कि बच्चों को कैसे पढ़ाना है, किस प्रकार से टीचर को अपनी अप्रोच रखनी है। ऐसा फैक्चुअल क्वेश्चन आ गया यार, एग्जामिनर ने अगर मन बना लिया कि बहुत बोल रहा है, इस दो तीन क्वेश्चन ऐसे एग्जामिनर एग्जाम में डालूंगा, इसकी बोलती बंद करूंगा, ठीक है, फिर देखते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन डाल सकता है। अब यहाँ पर आपको साहित्य पढ़ना पड़ेगा, साहित्य में अर्थ के कितने प्रकार होते हैं, कितने लेवल होते हैं, वो आपको पढ़ना पड़ेगा। तो मैं कहता हूं एक दो ऐसे नंबर के क्वेश्चन के लिए उनको छोड़ देना, ज्यादा चक्कर में मत पड़ना, ठीक है। तो अर्थ में, साहित्य में अर्थ के केवल एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, अनेक स्तर आपको देखने को मिलते हैं, जो आप लोग एक गद्य पद वगैरह जो आप लोग पढ़ते हो, और भी स्तर आपको देखने को मिलते हैं अनेक स्तर। इस क्वेश्चन को लेने का मेरा सिर्फ यही मोटिव है कि अगर आपको एक दो क्वेश्चन इस प्रकार के आते हैं तो उनको छोड़ देने में भलाई है, उनके ऊपर टाइम वेस्ट मत करना एग्जाम में, और ना ही एग्जाम के बाहर इनके ऊपर टाइम वेस्ट करना कि नहीं इनको भी हमें तैयारी करनी है, ठीक है। अगर एग्जामिनर मन बना के बैठ जाता है तो फिर तो कुछ भी पूछ सकता है, एक दो क्वेश्चन ऐसे, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा परीक्षण या लैंग्वेज के टेस्ट की बात हो रही है, विद्यार्थियों की किसी विशिष्ट कार्य से संबंधित उस उपलब्धि यानी उस अचीवमेंट का मेजर करता है, मेजरमेंट करता है जिसकी उसे बाद में इस्तेमाल की आवश्यकता होती है। क्या यहां पर वस्तुनिष्ठ परीक्षण की बात हो रही है, सक्षमता परीक्षण की, निपुणता परीक्षण की, या फिर आपके उत्पादक परीक्षण की बात हो रही है? एक आपके इसके अंदर लिख सकते हो मानकीकृत परीक्षण भी लिख लेते हो। ये दो तीन परीक्षण आपके एग्जाम में ज्यादातर देखने को मिलते हैं, ठीक है। कौन कौन से परीक्षण है? एक आपका मानकीकृत परीक्षण, एक आपका वस्तुनिष्ठ परीक्षण, एक आपका निपुणता परीक्षण। अब बताओ सही आंसर क्या होगा? मैंने आपका फिफ्टी फिफ्टी देके दो तो गलत ही काट दिए, उत्पादक परीक्षण नहीं होगा, सक्षमता नहीं होगा, इनमें से आंसर बताइए सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है। सरा सारा कॉन्फिडेंस लो हो गया यार, डोंट वरी, कॉन्फिडेंस लो मत होने दो, अभी टाइम है, कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा आपका, तैयारी ज्यादा से ज्यादा करो। ये हार्ड चीज है, मतलब जो आपको एवरेज, किसी, कुछ बच्चे जो मेरे से ऑलरेडी पढ़ रहे हैं उनको हार्ड नहीं लगेगी, उनको भी अपनी एवरेज ही लगेगी।
कुछ बच्चों को हार्ड लगी, कॉन्फिडेंस लो मत करो। अगर ये चीज मैं छुड़वा देता और एग्जाम में यही चीज पूछी गई और पूछी जाती है चार पांच नंबर के, तो उसका जिम्मेदार तो मैं होता ना कि मैंने आपको नहीं पढ़ाई। तो मैं अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ता, ताकि मैं पूरी कोशिश करता हूँ पूरे में से पूरे आए, लेकिन दो तीन क्वेश्चन एग्जामिनर दे देगा भाई, उसमें मैं भी कुछ नहीं कर सकता। तो अपना कॉन्फिडेंस लो मत करो, ठीक है, टेंशन मत लो भाई, आपके साथ हूं मैं आपका। अलग अलग यहाँ पर आप लोग जा रहे हो, देखो यहाँ पर वस्तुनिष्ठ परीक्षण वो होता है जो आपका जिस उद्देश्य के लिए किया जा रहा है उसी से संबंधित होता है, जो आपका ऑब्जेक्टिव परीक्षण है। जैसे आप लोग सीटेट के एग्जाम में जाते हो तो आपको वस्तुनिष्ठ परीक्षण देखने को मिलता है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, चार गोले मिलते हैं, सही आंसर आप लोग लगा देना। यहाँ पर जो इसको टेस्ट किया जाता है, चेक किया जाता है, यहाँ पर किसी का प्रभाव नहीं मिलेगा। मान लीजिए कोई यहाँ पर किसी का जानने वाला होगा तो भी प्रभाव नहीं होगा, क्यों? ओएमआर सीट आपके कंप्यूटर के अंदर स्कैन होती है। तो वस्तुनिष्ठ परीक्षण की बात नहीं हो रही, यहां पर बात हो रही है भाषा परीक्षण में विद्यार्थी के किसी विशिष्ट कार्य से संबंधित उसकी अचीवमेंट का मापन करना है, उसकी उपलब्धि का मापन करना है, यानी उसके निपुणता का परीक्षण करना है कि ये आपने कितनी इस भाषा को सीखा है। जो कि मैं भी आज यही कर रहा हूं, आपकी निपुणता का परीक्षण कर रहा हूं कि भाई आपने कि जो आपकी उपलब्धि है उसका मापन कर रहा हूं कि कितनी चीज आपको समझ में आ रही है, तो आपका सक्षमता और निपुणता परीक्षण हो जाएगा। थर्ड आंसर ठीक हो जाएगा। मानकीकृत परीक्षण आप लोग देखते हैं एग्जाम में गलत काट देना, यानी जो आपके मानकों के अकॉर्डिंग हो, जैसे मान लीजिए सीटेट के एग्जाम में ऑब्जेक्ट वस्तुनिष्ठ आपका टेस्ट हो रहा है, जो 150 में से जनरल वाला नंबर आएगा वो फेल हो जाएगा, जो 89 वाला वो पास हो जाएगा, 89 वाला आपका फेल हो जाएगा। तो मानकीकृत परीक्षण है, बच्चों को कैटेगरी के अंदर बांट दिया, पास और फेल के अंदर बांट दिया, ये हमको यूज नहीं करना, आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर जो आपको दिया हुआ है। अगला आपके सामने दिया हुआ है, वे पुस्तकें जिनमें शब्द ना लिखे हो या बहुत कम शब्द हो, जो बच्चों के दृश्यात्मक चिंतन और उनके अवलोकन कौशल में वृद्धि करती है, उन्हें क्या कहा जाएगा? क्या उनको चित्रात्मक पुस्तकें कहा जाएगा, विश्वकोश कहा जाएगा, ठीक है, या जिसको आप लोग विषय कोश भी जानते हो, विषय कोश के नाम से भी आपके सामने रहता है, मिथक और अनुश्रुति कहा जाएगा, या फिर वास्तविक वस्तुएं कहा जाएगा। इंग्लिश के अंदर ये बोला जाता है रियलिया, ठीक है, इंग्लिश Pedagogy के अंदर काफी देखने को मिलता है रियलिया। बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, सही आंसर यहां पर आप लोग बताइए, ठीक है, हाँ बताइए बताइए सही आंसर किसके साथ आप लोग जा रहे हो, ठीक है। देखिए अब मैं यहां पर बात कर लेता हूं, जैसे मैंने पहले बात करी वास्तविक वस्तुएं रियलिया, यानी वे वस्तुएं जो बच्चे के डेली यानी उनके जो वास्तविक जीवन से संबंधित होती है, कौन से, जो उनकी रियल लाइफ से यानी उनके वास्तविक जीवन से संबंधित होती है। जैसे हमें बच्चों को शिक्षण देना है तो हमें रियलिया का यूज करना है, यानी ऐसी चीजों का यूज करना है जो बच्चों के वास्तविक जीवन से जुड़ी हो रहती है। तो हम लोग क्या पे यूज कर लेंगे, हम लोग यहाँ पर यूज कर लेंगे अखबार का, न्यूज़पेपर का यूज कर लेंगे, ठीक है, बच्चे के वास्तविक जीवन से जुड़ी हुई है, हम उसका यूज कर लेंगे। <clears throat> मुझे आपको टाइम बताना है, बच्चों को टाइम सिखाना है, एंगल सिखाना है, तो मैं यहाँ पर वॉच का यूज कर लूंगा। पूछूंगा कि वॉच के अंदर जैसा भी टाइम हो रहा है नौ बजकर पच्चीस मिनट, तो बताओ कितने का एंगल बनना है, कौन बनना है। तो ये आपकी वास्तविक वस्तु होती है। इंग्लिश वालों बच्चों के लिए रियलिया वर्ड आता है तो इसको देख लेना, जो बच्चे के वास्तविक जीवन से जुड़ी हुई वस्तु होती है, ठीक है। मिथक और अनुश्रुति की बात नहीं हो रही यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर बच्चे दृश्यात्मक चिंतन और अवलोकन कौशल में वृद्धि कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो किताब है, जो आपकी किताब है उसमें शब्द बहुत कम है, और बच्चों के लिए कैसी कैसी किताबें होनी चाहिए जो एनसीईआरटी प्रिफर्ड करता है कि जिसमें बच्चों के वास्तविक जीवन से जुड़ा हुआ कंटेंट होना चाहिए, जो जेंडर वाइज ना करती हो, जिसमें किताबों के अंदर कार्टून की संख्या अच्छी खासी ज्यादा हो, क्योंकि बच्चा कार्टून से बहुत जल्दी इंटरेक्ट करता है। तो विषय कोश, जब इसने कह दिया शब्द कम है तो तू क्यों आ रहा है भैया आप पर, कट जा, तो ये आपकी चित्रात्मक पुस्तक होगी। सही आंसर आपका पहला यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। सब गलत सर। <laughs> अरे कुछ बच्चे सही भी दे रहे हैं, गलत वालों की संख्या आज बहुत ज्यादा है। <laughs> अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, इसके बारे में लगाइए, ठीक है। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा समग्र भाषा उपागम यानी कि टोटल जो आपका वो समग्र कह रहा हूं, टोटल लैंग्वेज आपके अप्रोच की बात हो रही है, इसके संदर्भ में सही है उसको आपको चुनना है। यानी समग्र भाषा पद्धति की भी यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। यानी एक ऐसी पद्धति की बात हो रही है जिसमें बच्चा यहाँ पर एक्टिविटी के माध्यम से सीख रहा है, टीचर यहाँ पर उसको इंस्ट्रक्शन दे रहा है, निर्देश दे रहा है, उसके बाद बच्चा सीख रहा है, ठीक है, उसको चुनना है। तो समग्र भाषा जो उपागम है, ठीक है, समग्र भाषा जो उपागम है वो बच्चों की बनाई वर्तनी, जो बच्चे ने अपनी वर्तनियां बनाई होती है, इसके प्रयोग को प्रोत्साहित करता है। क्या इसको प्रोत्साहित करता है? या फिर समग्र भाषा उपागम में बच्चा पढ़ना सीखने के लिए वर्ण तथा ध्वनियों से आरंभ करता है, ठीक है, पढ़ना सीखने के लिए किससे आरंभ करता है? वर्ण या ध्वनियों से आरंभ करता है। तो देखो यार सिंपल सी दोनों के अंदर एक डिफरेंस देखो, बाकी तीसरे ऑप्शन पे मैं जाऊं। बच्चा क्या काम करता है, जो खुद की वर्तनी वो बना लेता है। जैसे बच्चा औपचारिक भाषा जो रहती है उसकी मदर टंग रहती है, तो बहुत सी वर्तनियां बच्चा अपने पास से बना लेता है, कुछ गलत शब्दों का भी यूज कर लेता है। तो आपको उनको प्रोत्साहित करना है, क्यों? क्योंकि मदर टंग को प्रोत्साहित करना है, तो ऐसे शब्दों को भी आपको उसको प्रोत्साहित करना है, ना कि बच्चा पढ़ना सीखने के लिए वर्ण तथा ध्वनियों से आरंभ करता है। वर्ण या ध्वनियों से बच्चा आरंभ नहीं करता, अनौपचारिक रूप से सीख लेता है, तो आपका गलत हो जाएगा। समग्र भाषा उपागम रचनावाद पर आधारित है, बिल्कुल ठीक है, जहां पर बच्चा अपने आप भाषा को सीख रहा है, ना कि आपका किसी औपचारिक रूप से सीखना शुरुआत कर रहा है। तो ए और सी आंसर ठीक है, बी गलत है, यही है ना, ए तथा सी सही है, बी गलत है। सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगले के ऊपर बढ़ते हैं, ठीक है। यस सर जी, आ, क्या मैसेज गया? ऊपर गया भैया आपका, बहुत स्पीड से मैसेज आ रहे हैं, ठीक है। अभी भी आप लोग इकतालीस बयालीस हजार लाइव चल रहे हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि भाषा की अध्यापिका वाक्य प्रतिरूपों इसके दोहराव पर अधिक बल दे रही है बजाय कि उनके अर्थ समझने पर, वह किस विधि का उपयोग कर रही है? व्याकरण अनुवाद विधि, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, सर्वे भाषिक विधि, परिस्थिति अनुसार उपागम या फिर आपके संप्रेषणात्मक उपागम। बताओ सही आंसर क्या होगा। देखो यहां पर क्या काम कर रही है, वाक्य प्रतिरूप, यानी जो सेंटेंस के आपके जो सेंटेंस के आपके मॉडल है, प्रतिरूप है। कोई भी सेंटेंस बना रहे हो, मान लीजिए मैंने लिख दिया सचिन, क्या लिख क्या लिखूं <laughs> सचिन बहुत अच्छे अच्छा है, वरना गलत लिख दूंगा, ठीक है। ये मैंने एक सेंटेंस लिख दिया। अब इसी से जुड़ा हुआ एक और सेंटेंस, एक और वाक्य प्रतिरूप आप बनिए, एक और मैं बनाता हूं, ठीक है। एक और मैं लिख देता हूं, सीटेट के टीचर बेस्ट है, क्या नाम है? सचिन है। सीटेट की जगह टीचिंग आप लोग लिख सकते हो। तो मैंने कई सारे प्रतिरूप बना दिए, किससे जुड़े हुए, कोई भी सेंटेंस से जुड़े हुए, और आप लोग भी बना सकते हो उल्टे सीधे कैसे भी। तो इसके दोहराव पर अधिक बल दे रही है, वो कह रहा है कि इसके दोहराव पर बल दो। जितने भी लोग वीडियो देख रहे हो इसे पूरे दिन भर में सौ बार कहा करो कि सचिन सर टीचिंग के अच्छे टीचर है, सचिन सर बहुत अच्छे है, सचिन सर प्यारे बहुत अच्छे है। तो इसको क्या काम करना है, दोहराव पर आपको बल देना है। वो जल्दी जल्दी बल दो कमेंट बॉक्स में। तो उसको ये कह रही कि अर्थ मत समझो कि यहाँ पर अगर बात हो रही है सचिन बहुत अच्छे है तो अच्छे किस चीज में अच्छे है, अर्थ मत समझो, तुम्हें अर्थ नहीं समझना, बस मैं अच्छा हूं तुम्हारे लिए, अर्थ मत समझना, ठीक है। यहाँ पर अगर बात हो रही है टीचिंग के लिए अपने बेस्ट टीचर है, कौन कौन से टीचिंग एग्जाम के लिए, अर्थ मत समझो, ठीक है, सभी के लिए बेस्ट आपके। <laughs> तो किस पर बल दे रही है, Grammar translation method. Grammar translation method की बात नहीं हो रही। अगर अर्थ समझा जाता तो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में जब दूसरी भाषा सिखाई जाती है या बच्चा दूसरी भाषा सीखता है तो उसका पहले व्याकरण पहले सीखता है। क्या सीखता है पहले उसका यहाँ पर व्याकरण सीखता है। तो व्याकरण अनुवाद विधि की तो बात नहीं हो रही, ये कह रहा अर्थ मत समझो, ठीक है। तो अर्थ नहीं समझेंगे तो व्याकरण अनुवाद विधि कैसे हो जाएगी, व्याकरण में तो अर्थ समझा जाएगा, तो ये तो आपका गलत हो गया। सर्वे भाषिक विधि हो जाएगी, जिसको मैंने कहा आर्मी विधि हो जाएगी, जो द्वितीय विश्व युद्ध के अंदर आपकी बनाई गई थी। सुनो और बोलो, इसको सुन लिया अब इसको बोलो, कम से कम बीस तीस बार इसको सुनो और बोलो, ठीक है। अर्थ मत समझो इसका कोई भी, तो आपकी कौन सी हो जाएगी, सर्वे भाषिक विधि हो जाएगी। सेकंड आंसर ठीक हो जाएगा। देखिए परिस्थिति के अनुसार उपागम नहीं हो रहा, ठीक है, यहाँ पर अर्थ समझने पर फोकस नहीं करा जा रहा है। संप्रेषणात्मक उपागम तो आपका इसी के अंदर इंक्लूड हो जाएगा, सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा। सुनो और बोलो, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, ठीक है। ये मैं सोचना तीस ही क्वेश्चन है, ज्यादा है, कभी तीस के बाद भाग जाओ। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, क्लास फिफ्थ को काल यानी जो टेंस होते हैं इसके नियम समझाने के बाद अध्यापिका जोड़ों में कार्य करवाती है, जोड़ों में काम करवाती है। अच्छा, विद्यार्थी ए जो है जोड़े बना दिए, एक बना दिया विद्यार्थी ए, पाठ्य सामग्री में से वर्तमान काल यानी जो प्रेजेंट टेंस है उसका एक सेंटेंस लेकर विद्यार्थी बी को भूतकाल यानी कि जो आपका पास्ट टेंस है उसमें सुनाती है। विद्यार्थी ए अनुमान लगाती है कि वर्तमान काल क्या होगा, तो विद्यार्थी ए उसके अनुमान लगाने तक आवश्यकता अनुसार वर्तमान, भाई क्या वर्तमान भूत है, मैं ही कंफ्यूज हो गया इसमें तो, उसमें वाक्य बताती रहती है। ये गतिविधि किससे सबसे अधिक करीब है। अबे एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चन क्यों बनाते हो, बेचारे पागल हो जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या ये आपकी स्टीफन क्रेशन की निवेश परिकल्पना की बात हो रही है, स्वयं की उत्पाद परिकल्पना है, बर्नर का विकास का सिद्धांत है, या क्रेशन के अधिगम अर्जन अधिगम परिकल्पना है। बताओ सही आंसर क्या होगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जाओगे, ठीक है। सही आंसर बताइए किसके साथ जा रहे हो।
देखिए आप लोगों ने इसके अंदर एक वर्ड सुना होगा, आप लोग यहां पर देख रहे होंगे परिकल्पना, ठीक है, आपने सुना परिकल्पना, क्या सुना? परिकल्पना, यानी कि ये होता है आपका हाइपोथेसिस। क्या होता है यहां पर? ये होता है हाइपोथेसिस, यानी परिकल्पना के अंदर हम लोग क्या काम करते हैं? अनुमान लगाते हैं। क्या काम करते हैं? परिकल्पना, परिकल्पना के अंदर हम लोग अनुमान लगाते हैं, ठीक है। और बहुत सारे अनुमान लगाते रहते हैं हम दिन भर बैठ के, यार आज तो पेपर बहुत गलत है, कैसे पास होगा, ठीक है, अनुमान लगा रहे हैं, हाइपोथेसिस कर रहे हैं, यार एग्जाम में अगर ऐसा पेपर आ गया हम तो डूब गए भाई, <laughs> हमारा क्या होगा। तो दुनिया भर के हाइपोथेसिस बैठ बैठ के आप लोग लगा रहे होंगे, ठीक है, कुछ ये लगा रहे होंगे कि कोई बात नहीं, अभी तो सर खड़े हैं, अभी तो मैराथन भी आनी है सीट भी हिंदी की, कोई बात नहीं कर देंगे। तो दुनिया भर के आप लोग अनुमान लगाते हो, वही आपकी क्या होती है, हाइपोथेसिस, यानी कि परिकल्पनाएं होती है। अब स्टीफन क्रेशन के निवेश परिकल्पना की यहां पर बात नहीं कही जा रही, निवेश परिकल्पना में तो उनका लेवल बढ़ाता नहीं, ये आपके उत्पाद परिकल्पना की बात करी जा रही है स्वयं के अकॉर्डिंग। तो राइट आंसर आपका सेकंड यहां पर सी हो जाएगा, यानी उत्पाद परिकल्पना की बात कही जा रही है, जहां पर ये आपस में इंटरेक्ट करके क्या काम कर रहे हैं, अनुमान यहां पर लगा रहे हैं। सो राइट आंसर सेकंड यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा संकेत, कौन सा साइन या इसको बनाने वाला एनकोडर है? क्या है बनाने वाला आपका एनकोडर है, वो आपको बताना है। क्या प्रेषक है, ठीक है, प्रेषक या संकेत है या चैनल है या फिर आपका ग्रहण करता है। आपको मुझे क्वेश्चन बताना है कि जो आपका संप्रेषण होता है, ठीक है, ये जो संप्रेषण होता है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दो। संप्रेषण एक चक्रीय प्रक्रिया है, क्या ये आपका ठीक है? ये सीटेट के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। यानी जो कम्युनिकेशन होता है क्या वो एक चक्रीय प्रक्रिया होता है, हाँ या ना? जल्दी से बताओ। संप्रेषण एक चक्रीय प्रक्रिया होता है, हाँ या ना? यानी संप्रेषण जो होता है क्या ये आपका एक चक्रीय प्रक्रिया होता है? जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दो, ठीक है, जल्दी जल्दी बताओ क्या चक्रीय प्रक्रिया होता है नहीं होता है। इनके तो कमेंट ही रुके रहते हैं। तब तक आप लोग ये बताइए जो मैंने आपके सामने पूछा हुआ है, जो आंसर आपको बताना है, ठीक है। बताओ क्या होता है संप्रेषण, चक्रीय प्रक्रिया होता है या नहीं होता है? किसी के साथ नहीं जा रहे हो आप लोग, अलग अलग के साथ जा रहे हो, ठीक है। देखो अब ये प्रेषक आ गया, प्रेषक का मतलब होता है आपका सेंडर, ठीक है, जो संदेश भेजने वाला होता है, ठीक है। तो जो आपका संप्रेषण के अंदर पहला जो पॉइंट आता है वो आपका प्रेषक ही आता है, यानी कि सेंडर आता है। क्या आता है? प्रेषक आता है, सेंडर आता है। मान लीजिए वो प्रेषक मैं हूं, सेंडर मैं हूं, मुझे आपके पास कुछ भेजना है, ठीक है, तो मैं आज आपके पास पेडागोजी का कंटेंट भेज रहा हूं। पेडागोजी का कंटेंट भेजने के बाद प्रेषक जब इसको भेजता है तो उसको मिलता है फिर फीडबैक, उसको मिलता है फिर फीडबैक कि क्या ये कंटेंट ठीक है, क्या आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है या नहीं है, बताओ भाई, आप इस पर फीडबैक आपको देना है। <laughs> और फीडबैक मिलने के बाद वापिस फिर आपका किसके ऊपर आ जाता है, वापिस फिर आपका सेंडर यानी कि प्रेषक के ऊपर यहां पर आ जाता है। तो संप्रेषण जो घूम फिर के आपके प्रेषक के पास वापिस आ जाता है, तो संप्रेषण कैसी प्रक्रिया होती है? हाँ, संप्रेषण आपकी एक चक्रीय प्रक्रिया होती है। चक्रीय प्रवाह लिखा हुआ है मैंने, चक्रीय प्रक्रिया होती है। कैसी प्रक्रिया होती है? चक्रीय प्रक्रिया होती है। तो यहाँ पर जो संकेत साइन है उसको बनाने वाला जो एनकोडर है, कोई भी साइन है, ठीक है, उसको एनकोड बनाने वाला उसको प्रेषक कहते हैं, जो भेजने वाला होता है। जैसे मैंने आपके लिए साइन बनाया, आंसर आपका पहला यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। अगला आपके सामने दिया हुआ है, एक सेकंड दूसरा पेन ले लो। अगला आपके सामने दिया हुआ है, किसी पाठ्य सामग्री में, किसी पाठ्य सामग्री में अंतर्निहित क्रियाओं और विचारों के पात्र या दर्शक के रूप में स्वयं को रखकर लिखने और संबंधी कार्य डैश अंतर्गत आता है, किसके अंदर आते हैं? एक्स्ट्रापोलेटिव की बात आ रही है, यानी किसी के स्थान पर अबे यार ये तो ये काटा नहीं था, ये मुझे कटवाना था भाई। <laughs> अब इतनी जल्दी तो नजर मार ली होगी। <laughs> ये मुझे कटवाना था, ये ऑप्शन में से गलती से वही रह गया साथ के साथ, जाओ मुझे कर लो यार। या फिर बोधात्मक प्रश्न, वे प्रश्न जो आपकी समझ को बढ़ाते हैं, आपके बोधात्मक प्रश्न होते हैं। जैसे मैं आज आपकी समझ को बढ़ा रहा हूँ, ऐसे ऐसे क्वेश्चन ला रहा हूँ जो आपके बोधात्मक प्रश्न है। पाठ का विश्लेषण भी कर रहा हूँ, भाषा विश्लेषण कर रहा हूँ, ये तो गलत हो जाएंगे। एक्स्ट्रापोलेटिव कहते हैं। जाओ जाओ ले लो यार एक नंबर बोनस का, मजे कर लो तुम भी, ठीक है। एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन, एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन के अंदर क्या होता है, सीटेट ने देखो अब यही क्वेश्चन कैसे पूछा था। एक्स्ट्रापोलेटिव, एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन के अंदर उसने पूछ लिया कि निम्नलिखित में से कौन सा एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन है। तो जहां पर भी अगर आपको हाइपोथेसिस यानी कि परिकल्पना देखने को मिले, क्या देखने को मिले, जहां पर आपको परिकल्पना यानी कि हाइपोथेसिस देखने को मिले, जहां पर व्यक्ति या बच्चा अनुमान लगाए, तो वो क्वेश्चन कैसे होते हैं, वो आपके एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन होते हैं। अब यहां पर पाठ्य सामग्री में अंतर्निहित क्रियाओं या विचारों के पात्र या दर्शक के रूप में स्वयं को रखना। मान लीजिए कोई पात्र के रूप में आपने खुद को रख लिया कि भाई काश मैं शक्तिमान होता, काश मैं सुपरमैन होता, काश मैं हनुमान होता, ठीक है, तो आपने यहां पर खुद को रख लिया। तो यहां पर आप लोग ये काश काश कर रहे हो, अनुमान लगा रहे हो, यानी कि परिकल्पना बना रहे हो कि अगर मेरे पास इतनी ताकत होती तो मैं ये करता ये करता, तो ये आपके एक्स्ट्रापोलेटिव के अंदर आ जाएंगे। तो कैसे क्वेश्चन होते हैं, एक्स्ट्रापोलेटिव होते हैं, किसी के स्थान पर स्वयं को रखना, तो ये आपके होते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए आपके 32 क्वेश्चन थे और 32 के अंदर एक दो क्वेश्चन मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए बताए थे कि ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो वरना इनसे जो आपके क्वेश्चन होते हैं इनको आप लोग अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। मुझे ईमानदारी से अपना स्कोर बताओ कि 32 में से आपका कितना स्कोर ईमानदारी से आया। मैंने सिर्फ आपके वो क्वेश्चन लिए जो एवरेज और हार्ड क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन आज की वीडियो में कोई नहीं लिए और ना ही मॉडरेट लिए। वो सब मैं आपको लूंगा जो आपकी मैराथन क्लास होगी उसमें मैं आपको सभी टाइप के क्वेश्चन ले लूंगा, ठीक है। तो मैराथन क्लास का टाइम याद रख लेना, 7 जनवरी को सबसे पहले होने वाली है आपकी सीडीपी की मैराथन क्लास, जिसका थंबनेल मैं अभी डलवा दूंगा। और 8 जनवरी को आपकी होने वाली है हिंदी की मैराथन क्लास, क्योंकि मैराथन क्लास के अंदर मैं कुछ कमी नहीं छोड़ता हूं, भर भर के देता हूं, ठीक है। तो उसके अंदर आप लोगों को मैं करा दूंगा, बेफिक्र रहना। और अपना मोटिवेशन आज कम मत करना कि सर मेरे बहुत नंबर कम आ रहे हैं, इस मोटिवेशन लो हो रहा है, तो भाई टेंशन मत लेना, ठीक है। इनकी प्रैक्टिस करना, मैराथन क्लास लगाना और पीवाईक्यू जितना भी हो सके उसको प्रैक्टिस कर जाओ। मुझे नहीं लगता है एग्जामिनर एक दो नंबर के अलावा आपके काटने के ऊपर हिम्मत भी डाल सकता है, ठीक है। और क्लास कैसी लगी, तो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, दोस्त यार के पास शेयर जरूर कर देना, ठीक है, उनके पास। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अभी आपकी संपूर्ण मैथ्स Pedagogy बची है, ईवीएस एनसीईआरटी बची है, सोशल साइंस संपूर्ण बची है, साइंस संपूर्ण बची है और मैराथन संपूर्ण बची है, ठीक है। तो ये आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर ही मिलेगी, फ्री में अंदर ही होती है, बहुत टाइम से मैं करा रहा हूँ तैयारी। आप बताइए मुझे अपना स्कोर बताइए कितना स्कोर आया और क्लास कैसे लगी उसके बारे में भी जरा बता दीजिए, ठीक है। थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ इसको, ठीक है भाई। स्कोर कितना कितना आया, ईस्ट और वेस्ट, Sachin sir best, अच्छा ठीक है भाई। सपना राठौड़ के 11 नंबर है, दीपक के 25 है, सुमित कुमार 23 है, दयाशंकर 20 है, श्वेता सिंह 17 है, श्वेता के 17 है, प्रदीप कुमार 22, दिवांशु यादव 20, सायरा बानो 22 है, अमन कुमार 15 है, मोहम्मद दानिश मलिक 20 है, आ, वो भी लगाया करो, ठीक है, परसेंटेज का पूरा लिखा करो। रजनीश राठौर 21 है, दीपक वेद्या 16 है, रश्मि खातून 22 नंबर है, श्वेता कुमारी 16 है। तो देखो आज आपका स्कोर कम आ रहा है, वो तो मैंने पहले ही बता दिया था भैया आप आज आपका थोड़ा स्कोर कम आएगा, ठीक है। अमित के 14 नंबर है, एस के भारती के आपके 22 नंबर है, सुप्रिया कुमारी के गई ऊपर, संजू कुमारी के 20 है, अब माही पाठक के 16 है, चंद्रकांता के 21 है फ्रॉम छत्तीसगढ़, ठीक है। इंग्लिश का मैराथन, इंग्लिश की संपूर्ण करा दूंगा, <coughs> ठीक है, संपूर्ण के अंदर सभी करा दूंगा, इजी मॉडरेट हार्ड उसमें मैं करा दूंगा, ठीक है। क्योंकि मैराथन क्लास आप लोग मेरी पुरानी देखना, जो इससे पहले वाले में कराई उससे हर बारी मैं कराता हूँ, पूरी भर भर के मैंने करा रखी है वो, उसके अंदर आप लोग देख लेना। इस बार दो मैराथन आएगी बस आपकी, सीडीपी और हिंदी की, ठीक है। ठीक है भाई, माला के 18 है, मोहम्मद यूनुस आलम के आपके 22 है, रोहित कुमार के 22 है, अनीता अमीना के 22 है, बिट्टू के अट्ठाईस है, वेरी गुड भाई बिट्टू। श्रेया के गोस्वामी 27 है, महेश कुमार अट्ठारह है, क्लास औसम थी, ठीक है भाई, अगर आपको अच्छी लगे तो आप लोग पसंद कर ही दिया करो, ठीक है। चलिए कल मिलता हूँ मैं आठ बजे, कल हम लोग मिलते हैं आठ बजे फिर अपनी क्लास में, और कल आठ बजे आप लोग आ जाना जो हमारी क्लास होने वाली है। तब तक पढ़ते रहना, टेंशन मत लेना, अभी आपकी और चीजें करवानी है, और जब तक आप लोग पीवाईक्यू की प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। चलिए कल आप लोगों से मुलाकात होती है, thank you.